Hello students, myself Rajendra Verma, team chemistry. बेटा इस बार आपके NEET एग्जाम में क्वेश्चन के पैटर्न को लेकर के थोड़ा सा बदलाव किया गया है। इसमें आपके पास इस बार सेक्शन ए और सेक्शन बी दो पार्ट होंगे आपके पेपर में। सेक्शन ए में 35 क्वेश्चन होंगे जो आपको करने कंपलसरी है। सेक्शन बी में 15 क्वेश्चन हैं जिनमें से 10 क्वेश्चन को आपको सॉल्व करना ही पड़ेगा, यानी कि 10 क्वेश्चन आपके लिए कंपलसरी है। तो ओवरऑल आपको ओवरऑल आपको क्या करना है, 45 क्वेश्चन सॉल्व करने हैं आउट ऑफ 50। 35 सेक्शन ए में और 15 क्वेश्चन आपके सेक्शन बी में। सॉल्व कितने करने हैं आपको, 45 क्वेश्चन आपको सॉल्व करने हैं। ठीक है, आपके DCM Test Series के मेजर टेस्ट थर्ड में केमिस्ट्री पार्ट जो है उसके क्वेश्चन मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा और इसके ऑर्गेनिक क्वेश्चंस को हम लोग आज डिस्कस कर रहे हैं। फिजिकल केमिस्ट्री और इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री जो इस क्वेश्चन पेपर में है वो नवरत्न जी आपको बताएंगे। ठीक है, तो करें स्टार्ट करें ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के क्वेश्चंस को हम लोग डिस्कस कर लेते हैं पहले। तो सेक्शन ए आपके सामने है, इस सेक्शन में 35 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, तो उसमें ऑर्गेनिक का स्टार्ट कर रहे हैं। तो पहला आपके पास है क्वेश्चन नंबर 55 बेटा, which of the following has a peptide linkage. निम्न में से कौन सा पेप्टाइड बंध रखता है? पेप्टाइड बंध रखता है, पेप्टाइड लिंकेज, पेप्टाइड बंध है क्या? ये पेप्टाइड बंध है। ये पेप्टाइड बंध इन चार ऑप्शन में से किसके पास है ये आपको बताना है। प्रोटीन, प्रोटीन क्या है? पॉलीपेप्टाइड ही तो है। प्रोटीन क्या है? पॉलीपेप्टाइड है। किससे बनते हैं? अल्फा अमीनो एसिड से बनते हैं। तो प्रोटीन में क्या प्रेजेंट है बेटा? पेप्टाइड बॉन्ड प्रेजेंट है। प्रोटीन में पेप्टाइड बॉन्ड है। टेरिलीन एक पॉलीमर है, एक बहुलक है, कैसा? ईस्टर बॉन्ड वाला, पॉलिस्टर। तो यहां पर ईस्टर बॉन्ड है, यह आपका आंसर नहीं हो सकता। ग्लाइसिन एक अल्फा अमीनो एसिड है, तो इसमें तो पेप्टाइड बॉन्ड होगा ही नहीं। सुक्रोज एक डाइसैकेराइड है और डाइसैकेराइड में कौन सा लिंकेज प्रेजेंट होता है बेटा, कौन सा बॉन्ड प्रेजेंट होता है? ग्लाइकोसाइड बॉन्ड। तो ये भी आपके पास आंसर नहीं आएगा। तो which of the following has peptide linkage, निम्न में से कौन सा पेप्टाइड बंध रखता है? तो आपके पास आंसर क्या आ जाएगा बेटा? प्रोटीन। ठीक है, नेक्स्ट देख लेते हैं हम।
Question number 52, the IUPAC name of the following compound is. इस दिए गए यौगिक का आपको आईयूपीएसी नाम लिखना है। आईयूपीएसी नाम लिखने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, possible longest carbon chain select करना है, including main functional group, maximum number of substituent, maximum number of multiple bond. ये सारे रूल्स को अप्लाई करेंगे तो आपके पास ये कार्बन चेन सेलेक्ट हो जाएगी। अब आपको क्या करना है, नंबरिंग। आपको main functional group, principal functional group जो है, मुख्य क्रियात्मक समूह जो है, उसको मिनिमम नंबर देते हुए कार्बन चेन की नंबरिंग करनी है। तो हमें यहां से नंबरिंग करनी चाहिए, 1 2 3 4 5। तो कार्बन चेन में 5 कार्बन है, 5 कार्बन है, तो आपके पास क्या रहेगा बेटा, पेंट, डबल बॉन्ड भी है। डबल बॉन्ड कौन सी पोजीशन से स्टार्ट हो रहा है, थर्ड पोजीशन से, 3 ene, C double bond O main functional group है, मुख्य क्रियात्मक समूह, और मेन फंक्शनल ग्रुप के लिए हम क्या यूज करते हैं, सफिक्स यूज करते हैं, अनुलग्न यूज करते हैं। और सी डबल बॉन्ड ओ के लिए अनुलग्न क्या होता है, ऑन, और इसकी पोजीशन क्या है, सेकंड, टू ऑन। तो आपके पास आंसर क्या रहा बेटा, pent three ene two one, pent three ene two one, ये इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 53, Which of the following order is correct regarding the minus I effect of the substituent? प्रतिस्थापियों के माइनस आई प्रभाव के संदर्भ में निम्न में से कौन सा क्रम सही है? Minus I order, plus I order, plus M order, minus M order student को अच्छे से याद रखने चाहिए, ये एग्जाम में जनरली पूछ लिए जाते हैं, या इनकी एप्लीकेशंस आपको पता होनी चाहिए कि ये कहां कहां पर यूज होते हैं, तो आपको इनके ऑर्डर स्पेशली याद ही करने पड़ेंगे। तो उसके बेस पर आप देखें आपको इसमें से कौन सा ऑर्डर सही लग रहा है बेटा। फर्स्ट आंसर, कौन सा आंसर आ जाएगा बेटा इसमें? फर्स्ट आंसर आएगा माइनस आई का, जो करेक्ट ऑर्डर है वो फर्स्ट में दिया गया है, ठीक है। नेक्स्ट आपके पास है 54, which alkene on ozonolysis gives these two compound. इनमें से कौन सी एल्कीन ऐसी है जिसके ओजोनी अपघटन करने पर आपको ये दो यौगिक प्राप्त होते हैं? तो ओजोनी अपघटन के लिए सिंपल सा प्रोसेस रहता है, आपको कार्बन कार्बन बॉन्ड ब्रेक कर लेना है और दोनों कार्बन को क्या कर देना है, ऑक्सीजन से अटैच करना है। तो जो डबल बॉन्डेड कार्बन है वो ऑक्सीजन के साथ बॉन्ड फॉर्मेशन करेगा, डबल बॉन्डेड कार्बन। ठीक है, अपन देखते हैं। अगर मैं इसको यहां से ब्रेक करता हूं तो मुझे यहां पर ऑक्सीजन अटैच करने पड़ेंगे। तो जो फर्स्ट पार्ट मुझे ये मिल रहा है, ये क्या मिल रहा है बेटा, देखें ध्यान से, C S three C H two C H O, तो ये इससे मैच कर रहा है। सेकंड पार्ट की अगर हम बात करें तो C S three C C S three और ये ऑक्सीजन आ गया। ये किसके साथ मैच कर रहा है बेटा, ये कंपाउंड इसके साथ मैच कर रहा है। तो आपका आंसर क्या आ जाएगा इसमें, फर्स्ट आंसर आ जाएगा। फर्स्ट कंपाउंड, फर्स्ट एल्कीन ऐसी है जिसका ओजोनोलाइसिस, ओजोनी अपघटन करेंगे तो ये डिजायर्ड प्रोडक्ट आपको मिल जाएंगे। तो आंसर क्या रहा आपके पास, फर्स्ट बेटा। ठीक है, नेक्स्ट आपके पास है 55। Among the following compounds, the decreasing order of reactivity towards electrophilic substitution. Electrophilic substitution में आपको रिएक्टिविटी ऑर्डर देखना है, इलेक्ट्रॉन स्नेही प्रतिस्थापन। इलेक्ट्रॉन स्नेही प्रतिस्थापन, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन एरोमेटिक रिंग पर होता है। अब इसके लिए एरोमेटिक रिंग कैसी होनी चाहिए, इलेक्ट्रॉन रिच होनी चाहिए, इलेक्ट्रॉन धनी होनी चाहिए, वहां पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा होनी चाहिए, इलेक्ट्रॉन घनत्व ज्यादा होना चाहिए। और ये ज्यादा कब होगा, जब बेंजीन रिंग के साथ इलेक्ट्रॉन डोनर ग्रुप अटैच होगा। Donor means hyper conjugation show करने वाला ग्रुप हो, प्लस आई इफेक्ट शो करने वाला ग्रुप अटैच हो, प्लस एम इफेक्ट शो करने वाला ग्रुप अटैच हो, तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बेंजीन रिंग की बढ़ जाएगी। हम कहेंगे बेंजीन रिंग की न्यूक्लियोफिलिसिटी, नाभिक स्नेहिता बढ़ जाएगी, और बेंजीन रिंग की न्यूक्लियोफिलिसिटी जितनी ज्यादा होगी इलेक्ट्रोफाइल उतना ही इजीली उसके साथ अटैच हो सकता है। तो आपको देखना है इलेक्ट्रॉन डोनर ग्रुप के बारे में और इलेक्ट्रॉन विड्रॉविंग ग्रुप के बारे में। देख लेते हैं बेटा, यहां पर, यहां आपके पास सी एस थ्री है, इलेक्ट्रॉन डोनर ग्रुप है बेटा, ये इलेक्ट्रॉन दाता समूह है। किस तरह से? हाइपर कॉन्जुगेशन के द्वारा, अति संयुग्मन के द्वारा। इस, इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है। यहां पर देखें, ये भी कैसा है, इलेक्ट्रॉन डोनर ग्रुप है बेटा, वो भी किसके थ्रू, प्लस एम इफेक्ट के थ्रू बेटा।
ठीक है, यहां पर देखें आप, यहां पर क्या है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉविंग ग्रुप है, किसके थ्रू? नेगेटिव हाइपर कॉन्जुगेशन के थ्रू। किसके थ्रू बेटा? नेगेटिव हाइपर कॉन्जुगेशन के थ्रू यहां पर इलेक्ट्रॉन विड्रॉविंग ग्रुप अटैच है सी एफ थ्री। तो इलेक्ट्रॉन डोनर ग्रुप, इलेक्ट्रॉन दाता समूह क्या करेंगे, नाभिक स्नेहिता न्यूक्लियोफिलिसिटी को बढ़ाएंगे तो रिएक्टिविटी बढ़ जाएगी। प्लस एम का कंट्रीब्यूशन ज्यादा होता है, तो सबसे ज्यादा रिएक्टिव कौन सा रहेगा बेटा इसमें? थर्ड सबसे ज्यादा रिएक्टिव रहेगा। उसके बाद हाइपर कॉन्जुगेशन यानी कि फर्स्ट का नंबर आ जाएगा, उसके बाद इसमें सेकंड बेंजीन जिसमें किसी तरह का कोई इफेक्ट नहीं है, और सबसे लास्ट में क्या आएगा? फोर्थ, क्योंकि फोर्थ में इलेक्ट्रॉन विड्रॉविंग ग्रुप अटैच है, इलेक्ट्रॉन आकर्षित करने वाला समूह है। तो थर्ड, फर्स्ट, सेकंड, फोर्थ, ऐसा ऑप्शन आपको कहां दे रखा है बेटा? फर्स्ट ऑप्शन आपके पास है। ठीक है, तो 55 नंबर में आपका आंसर रहेगा फर्स्ट। नेक्स्ट देखते हैं 56, in the following which is most reactive for acid catalysed dehydration. In the following which is most reactive for acid catalysed dehydration. Acid catalysed पूछ रहा है बेटा, ठीक है, अम्ल उत्प्रेरित निर्जलीकरण। तो इस प्रोसेस में क्या होगा? कार्बोकैटायन इंटरमीडिएट बनेगा। क्या होगा? कार्बोकैटायन, कार्ब धनायन मध्यवर्ती बनेगा, कार्बोकैटायन इंटरमीडिएट बनेगा। कार्बोकैटायन इंटरमीडिएट की स्टेबिलिटी बढ़ा देंगे आप तो rate of reaction automatic increase हो जाएगा। जरा देखते हैं बेटा इसके अंदर क्या होगा। फर्स्ट पार्ट से आपको क्या मिलने वाला है? कुछ ऐसा कार्बोकैटायन। सेकंड पार्ट से आपको क्या मिलेगा बेटा? ये कार्बोकैटायन। थर्ड पार्ट आपके पास है एक ये कार्बोकैटायन, और फोर्थ पार्ट जो आपके पास है वहां पर ये कार्बोकैटायन। अब जरा ध्यान से देखना बेटा, जरा ध्यान से देखना, आपको क्या लग रहा है इनमें से सबसे ज्यादा स्टेबल कार्बोकैटायन कौन सा होगा? ये तो हो नहीं सकता, क्योंकि आप देखें यहां पर positive charge double bonded carbon पर है और double bonded carbon more electronegative होता है, तो इसको तो भूल जाओ। यहां पर पॉजिटिव चार्ज डीलोकलाइज्ड है, यहां पर भी पॉजिटिव चार्ज डीलोकलाइज्ड है। इसमें धनावेश का विस्थानीकरण हो सकता है, इसमें भी धनावेश का विस्थानीकरण हो सकता है, अनुनाद हो सकता है ना बेटा यहां पर।
लेकिन इसमें धनावेश का विस्थानीकरण नहीं होगा, पॉजिटिव चार्ज का डीलोकलाइजेशन थ्रू रेजोनेंस नहीं होगा, थ्रू रेजोनेंस नहीं होगा, यहां अनुनाद के द्वारा हो रहा है या अनुनाद के द्वारा नहीं होगा, तो ये आंसर भी कैंसिल हो गया। अब इन दोनों को देखना है, जितना डीलोकलाइजेशन यहां पर है थ्रू रेजोनेंस, अनुनाद के द्वारा जितना विस्थानीकरण यहां हो रहा है उतना यहां पर भी हो रहा है, तो एक्स्ट्रा क्या देखना है, अति संयुग्मन हाइपर कॉन्जुगेशन के लिए अल्फा हाइड्रोजन। यहां पर आप देखें अल्फा हाइड्रोजन कितने हैं, दो ही हैं, और यहां पर आप देख पा रहे हैं अल्फा हाइड्रोजन आपके पास कितने होंगे बेटा, ये वाले, इधर वाला नहीं, तो हाइपर कॉन्जुगेशन इसमें ज्यादा होगा, तो इसका मतलब है ये थर्ड कार्बोकेटाइन सबसे ज्यादा स्टेबल है, थर्ड कार्बोकेटाइन सबसे ज्यादा स्टेबल है, तो ये आपका आंसर आएगा। आपसे पूछा है most reactive for acid catalysed dehydration, answer क्या आ जाएगा, थर्ड आ जाएगा। अम्ल उत्प्रेरित निर्जलीकरण में सर्वाधिक क्रियाशील कौन सा आंसर आ जाएगा, थर्ड आंसर आ जाएगा। रीजन समझ में आ गया, कार्बोकेटाइन सबसे ज्यादा स्टेबल है, ठीक है। 57 आपको ये प्राइमरी अमाइन दिया गया है बेटा, प्राइमरी अमाइन की रिएक्शन किसके साथ है, नाइट्रस एसिड के साथ है। प्राइमरी अमाइन जब नाइट्रस एसिड से रिएक्ट करता है तो ये अनस्टेबल डाइजोनियम आयन बनता है, अनस्टेबल एलिफेटिक डाइजोनियम आयन। वो डाइजोनियम आयन किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, कार्बोकैटायन में कन्वर्ट हो जाएगा। <coughs> तो अब मैं आपको इसमें बता देता हूं, सी एस थ्री ये कंपाउंड है, नाइट्रस एसिड से रिएक्ट कर रहा है, यहां पर क्या बनेगा आपको, कार्बोकैटायन, नाइट्रोजन गैस बाहर चली जाएगी बेटा इसमें। पहले डाइजोनियम आयन बनेगा, पहले क्या बनेगा, डाइजोनियम आयन, वो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, कार्बोकैटायन में, क्योंकि एलिफेटिक डाइजोनियम आयन जो है वो अनस्टेबल होता है। अब आप देख क्या पा रहे हैं, इसमें देख पा रहे हैं यहां से हाइड्राइड शिफ्ट हो सकता है, वन टू हाइड्राइड शिफ्ट ऐसा बनेगा। इसके रिस्पेक्ट ये क्या है, मोर स्टेबल है, और जो मोर स्टेबल है उसी से मेजर प्रोडक्ट बनेगा। तो इस पर कौन अटैक करेगा बेटा, ये इस पर अटैक करेगा और आपके पास आंसर क्या आ जाएगा, ये थर्ड आंसर आ जाएगा। बात समझ में आ रही? एलिफेटिक डाइएजोनियम आयन अनस्टेबल होता है, ये कब बनता है? जब aliphatic primary amine nitrous acid के साथ रिएक्ट करती है। ठीक है, मेजर प्रोडक्ट क्या बनेगा? अल्कोहल मेजर प्रोडक्ट बनेगा। तो ये आपके पास पूरा प्रोसेस हो गया। 58, consider the following substitution reaction. आपके पास एक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन है, एक प्रतिस्थापन अभिक्रिया है। आप देखें ध्यान से क्या हो रहा है, इसमें क्या हो रहा है देखें, ये CN नेगेटिव इस पर अटैक कर रहा है, तो ये रिएक्शन आपको कैसी लग रही है बेटा? SN2। कैसे पता लग रहा है? एक तो CN नेगेटिव स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल हो गया, दूसरा यहां देखो एक और इसके अंदर हिंट आपको दे दी, DMF, ठीक है, N N dimethyl formamide, polar aprotic solvent. तो ये SN2 रिएक्शन है। तो अब आपसे क्या पूछा है, which one of the following will be most reactive in the above reaction. उपरोक्त अभिक्रिया में निम्न में से कौन सा सर्वाधिक क्रियाशील है? तो आपको किस पर फोकस करना है? SN2 पर फोकस करना है, यानी कि इन चारों में से कौन सा ऐसा है जो SN2 रिएक्शन आसानी से देगा। SN2 रिएक्शन आते ही आपके माइंड में क्या-क्या आना चाहिए? गुड लीविंग ग्रुप होना चाहिए, तो लीविंग ग्रुप सेम है। अब क्या देखें, स्टेरिक हिंड्रेंस, त्रिविम बाधा कम से कम होनी चाहिए। SN2 रिएक्शन के लिए स्टेरिक हिंड्रेंस, त्रिविम बाधा कम से कम होनी चाहिए। तो आपको स्टेरिक हिंड्रेंस यहां कंसीडर करना है, कौन से कार्बन पर? इस कार्बन पर स्टेरिक हिंड्रेंस आपको कंसीडर करना है जिसके साथ ब्रोमीन को अटैच किया हुआ है। तो सबसे कम त्रिविम बाधा, सबसे कम स्टेरिक हिंड्रेंस कहां दिखाई दे रहा है बेटा आपको? सेकंड में दिखाई दे रहा है। यहां CH3 अटैच है, CH3 से बाकी सारे ग्रुप बड़े हैं, ये ग्रुप भी CH3 से बड़ा है, ये ग्रुप भी CH3 से बड़ा है, ये ग्रुप भी CH3 से बड़ा है। सबसे ज्यादा रिएक्टिव होगा सेकंड, सेकंड के बाद किसका नंबर आएगा? थर्ड, थर्ड के बाद किसका नंबर आएगा बेटा? फोर्थ, और फोर्थ के बाद किसका नंबर आएगा? फर्स्ट। ये SN2 के लिए रिएक्टिविटी है। आंसर कौन सा आ रहा है बेटा आपके पास? सेकंड। बात समझ में आ रही है ना? रिएक्शन कौन सी है? SN2। तो रिएक्टिविटी किसकी लिखनी है? SN2 की रिएक्टिविटी आपको बतानी है। 59, in the following sequence of reaction, आपको एक रिएक्शन सीक्वेंस दिया गया है और इस रिएक्शन सीक्वेंस में आपको फाइनल आंसर सी आइडेंटिफाई करना है। तो करें स्टार्ट बेटा। देखें सबसे पहले आपको क्या दिया गया है, C S three B R plus K C N. तो यहां पर कौन सी रिएक्शन हो जाएगी बेटा? SN2 रिएक्शन हो जाएगी।
लेस क्राउडेड। तो C S three C N बना, के सी एन से साइनाइड मेजर प्रोडक्ट बनता है और ए जी सी एन में आइसोसाइनाइड मेजर प्रोडक्ट बनता है। अब ये ए ए, ये क्या है, ए। अब जो आपके पास ए बना है, ए जो है इसमें क्या करना है, हाइड्रोलाइसिस इन एसिडिक मीडियम। और जब आप साइनाइड का एसिडिक मीडियम में हाइड्रोलाइसिस करते हैं तो आपके पास आंसर क्या रहता है बेटा, सॉरी, ये आपके पास आंसर आएगा बी, कार्बोक्सिलिक एसिड। और हमें क्या करना है, कार्बोक्सिलिक एसिड का लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड से रिडक्शन करवाना है। तो जब आप इसका लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड से रिडक्शन करवाएंगे तो रिडक्शन इस ग्रुप का होगा और कार्बोक्सिलिक एसिड का रिडक्शन होकर के इसकी हेल्प से क्या बनने वाला है, प्राइमरी अल्कोहल, प्राथमिक अल्कोहल बनेगा बेटा, C S three C H two O H, ये आपके पास आंसर आ जाएगा। तो ठीक है, तो अब देखें क्या क्या बन रहा है। एसीटोन, क्या ये ये सी है बेटा, क्या ये एसीटोन है? एसीटोन नहीं है। एसिटल्डिहाइड, क्या ये एसिटल्डिहाइड है? नहीं, एसिटल्डिहाइड भी नहीं है ये। मीथेन, मीथेन भी नहीं है। ये क्या है? इथाइल अल्कोहल है। ये क्या है? इथाइल अल्कोहल है, या इसे कह सकते हैं इथेनॉल, या इसे कह सकते हैं ग्रेन अल्कोहल, हिंदी में कहें तो अन अल्कोहल भी इसे कहा जाता है, या इसे कह सकते हैं मिथाइल कार्बिनॉल, मिथाइल कार्बिनॉल भी इसे कहा जा सकता है। ये सब तो एक्स्ट्रा आपके नॉलेज के लिए है। वैसे इसका आंसर क्या आ गया बेटा, फोर्थ आंसर आ गया। क्वेश्चन नंबर 60 देखें बेटा, which of the following is incorrect statement, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? रॉन्ग स्टेटमेंट आपको चेक करना है। Formalin is 40% aqueous solution of formaldehyde, HCHO का 40% जलीय विलयन फॉर्मेलिन, बिल्कुल सही है। HCHO का 40% एक्वस सॉल्यूशन क्या होता है? फॉर्मेलिन होता है। स्पेसिमेन्स को प्रिजर्व करने के काम आता है, सुरक्षित रखने के काम आता है। और क्या है? Can be used to manufacture bakelite, bakelite बनाने में इसका उपयोग किया, बिल्कुल सही है, आपके पास कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपसे इनकरेक्ट पूछा है, इनकरेक्ट पूछा है तो पहला स्टेटमेंट तो करेक्ट है बेटा, ये तो आंसर नहीं हो सकता आपका। Aldehyde and aldehydes are more reactive than ketones towards nucleophilic addition reaction. नाभिक स्नेही योगात्मक अभिक्रिया के प्रति एल्डिहाइड कीटोन से अधिक क्रियाशील होते हैं, बिल्कुल सही है। क्यों है ऐसा? क्योंकि एल्डिहाइड में कार्बोनाइल कार्बन पर क्राउड मिनिमम है और क्राउड मिनिमम है तो एल्डिहाइड मोर रिएक्टिव है। इसका मतलब सेकंड ऑप्शन भी यहां पर करेक्ट है बेटा, कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है। Sucrose is a non reducing sugar, sucrose अनअपचायक शर्करा है, यह भी बिल्कुल सही है। सुक्रोज एक अनअपचायक शर्करा है नॉन रिड्यूसिंग शुगर है, यानी कि टॉलेन रिएजेंट का रिडक्शन नहीं करता, फेहलिंग सॉल्यूशन का रिडक्शन नहीं करता, बेनेडिक्ट सॉल्यूशन का भी रिडक्शन नहीं करता है। क्यों नहीं करता है? क्योंकि सुक्रोज की दोनों मोनोसैकेराइड यूनिट्स के एनोमेरिक कार्बन ग्लाइकोसाइड बॉन्ड में बंधे होते हैं, इसलिए ऐसा होता है। तो थर्ड ऑप्शन भी करेक्ट है। Fourth option, nylon six is an elastomer. Nylon six एक प्रत्यास्थ बहुलक है, यह गलत हो गया बेटा। नाइलॉन सिक्स एक फाइबर है, एक रेशा है, इलास्टोमर नहीं है। नाइलॉन सिक्स क्या है? फाइबर है, रेशा है बेटा। तो पूछा है इनकरेक्ट, असत्य कथन आपसे पूछा है, तो आंसर क्या आ जाएगा? फोर्थ आपके पास आंसर आ जाएगा बेटा। क्लियर है? 61, arrange the following compounds in increasing order of their acid strength. निम्नलिखित यौगिकों को उनकी अम्ल सामर्थ्य के बढ़ते हुए क्रम से व्यवस्थित करना है। एसिड स्ट्रेंथ पूछी है बेटा, इसका मतलब है ऑर्थो पोजीशन, ये ये और ये क्या है? पैरा पोजीशन। बात समझ में आ रही है? नाइट्रो ग्रुप ऑर्थो पोजीशन पर, C S three group ortho position पर, NO two group nitro group ortho position पर, नाइट्रो ग्रुप पैरा पोजीशन पर। यहां फिनोल है, यहां फिनोल है, यहां कार्बोक्सिलिक एसिड है, यहां पर फिनोल है। Carboxylic acid is more acidic as compare to phenol, लेकिन इसमें एक एक्सेप्शन होता है, कौन सा? पिक्रिक एसिड, जो यहां नहीं है। तो सबसे स्ट्रांग एसिड कौन सा होगा? सी। सी सबसे स्ट्रांग एसिड रहेगा बेटा। अब फिनॉल की बात करें, यहां NO2 group है, यहां आपके पास NO2 है, यहां CH3 है, और CH3 group electron donor है। इलेक्ट्रॉन डोनर ग्रुप होने की वजह से एसिड स्ट्रेंथ कम हो जाती है, तो B सबसे लास्ट में आएगा। C सबसे स्ट्रांग एसिड है, कार्बोक्सिलिक एसिड है। B सबसे वीक एसिड है, क्यों है? फिनॉल के साथ CH3 para position ortho position पर अटैच है, ऑर्थो पोजीशन पर CH3 है। CH3 कैसा होता है? इलेक्ट्रॉन डोनर ग्रुप है, through hyper conjugation, through plus I effect, तो एसिड स्ट्रेंथ को कम करने वाला है। तो इससे कुछ आइडिया लग रहा है? इससे आइडिया नहीं लग रहा है, क्योंकि C और B यहां भी है और C और B यहां भी है, आइडिया नहीं लग रहा है। आइडिया आपको कहां से लगेगा? A और D से ही लगेगा। A आपके पास क्या है? ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल है बेटा जी, ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल है। यहां पर इसका माइनस एम भी काम कर रहा है, माइनस आई भी काम कर रहा है, और माइनस आई मैक्सिमम भी है, क्योंकि डिस्टेंस कम है। और यहां पर आपके पास पैरा पोजीशन है, वो भी देख लेते हैं।
माइनस एम काम कर रहा है, माइनस आई भी काम कर रहा, माइनस आई मिनिमम है। माइनस आई मिनिमम क्यों है? क्योंकि डिस्टेंस यहां मैक्सिमम हो गया। एम इफेक्ट डिस्टेंस पर डिपेंड नहीं करता, तो इन दोनों को हम एम इफेक्ट के बेस पर सॉल्व नहीं कर सकते। माइनस आई से सॉल्व करेंगे तो माइनस आई जितना ज्यादा होगा एसिड स्ट्रेंथ उतनी ज्यादा होगी, रूल तो ये कहता है, लेकिन यहां एक ट्विस्ट है बेटा। वो ट्विस्ट क्या है? Hydrogen bonding. ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल में माइनस आई इफेक्ट मैक्सिमम है, लेकिन फिर भी ये स्ट्रांग एसिड नहीं हो रहा है। उसका रीजन है ये वाला हाइड्रोजन बॉन्डिंग, इंट्रामोलिक्यूलर अंतः अणुक हाइड्रोजन बॉन्ड। इसकी वजह से ये हाइड्रोजन इजीली रिलीज नहीं हो पाता है। तो आपको ध्यान रखना है, orthonitrophenol is slightly less acidic as compare to paranitrophenol. Orthonitrophenol paranitrophenol की तुलना में थोड़ा सा कम अम्लीय होता है। तो इसमें से स्ट्रांग एसिडिक कौन सा हुआ? ये वाला हुआ, पैरा वाला हुआ। पैरा कहां पर है आपके पास? डी में है बेटा। और ऐसी सिचुएशन कहां पर सेट हो गई आपके पास? फोर्थ में। तो 61 का आंसर क्या आ जाएगा? फोर्थ। बात समझ में आ गई? 62, by which reaction can nitrobenzene be prepared? ऐसी कौन सी रिएक्शन है जिससे आप नाइट्रोबेंजीन बना सकते हैं बेटा? पहला है नाइट्रेशन ऑफ बेंजीन। बेंजीन है, कॉन्सेंट्रेटेड HNO3 है, कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4 है, 60 degree Celsius, 50 to 60 degree Celsius temperature है और बेंजीन का नाइट्रेशन करवा रहे हो तो नाइट्रोबेंजीन 100% बनेगा, C6H5NO2 nitrobenzene बनेगा बेटा। पहले से तो नाइट्रोबेंजीन बन रहा है। दूसरे में फिनॉल प्लस कॉन्सेंट्रेटेड HNO3 और कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4 के साथ टेम्परेचर दिया गया है, तो यहां पर तो आंसर क्या आएगा आपके पास? पिक्रिक एसिड आएगा बेटा। क्या आएगा? पिक्रिक एसिड। नाइट्रोबेंजीन तो नहीं है, ये तो नहीं हो सकता आंसर आपका। थर्ड क्या है? Benzene diazonium chloride. Benzene diazonium chloride को जब आप HBF4 के साथ हीट करते हैं तो रिएक्शन कौन सी हो जाती है? शिमान रिएक्शन या बल्ज शिमान रिएक्शन हो जाती है बेटा। तो इसमें C6H5N2Cl में जब आप ये कंडीशन अप्लाई करेंगे तो आपको क्या मिलेगा? फ्लोरोबेंजीन। क्या मिलेगा बेटा? फ्लोरोबेंजीन मिलेगा, ठीक है।
plus N two अलग हो जाएगा, HCl अलग हो जाएगा, बोरॉन ट्राइफ्लोराइड भी अलग हो जाएगा। अब ये जो कंपाउंड बना है ये इसके साथ ट्रीट करना है, तो इसकी रिएक्शन NaNO2 के साथ करवानी है, कॉपर की प्रेजेंस में इसे हीट करना है। कौन सी रिएक्शन होगी यहां पर? एरोमेटिक न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन, एरोमेटिक नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया होगी। ये रिप्लेस हो जाएगा और ये यहां पर आ जाएगा, तो C six H five N O two nitrobenzene यहां पर भी बन रहा है बेटा, यहां पर भी नाइट्रोबेंजीन बन रहा है। ये बल्ज शिमान रिएक्शन है या शिमान रिएक्शन है और ये एरोमेटिक न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन है नाइट्रो। ये आपके प्योर एनसीईआरटी से लिया गया है बेटा, ये सारे क्वेश्चन जो है एनसीईआरटी बेस्ड हैं आपके पास। तो आंसर देखो, ये भी नाइट्रोबेंजीन बना रहा है, ये भी, तो आंसर क्या रहेगा? फोर्थ आंसर आ जाएगा। आंसर क्या रहेगा बेटा? फोर्थ आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो यहां पर, यहां तक आपके पास सेक्शन ए में ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के क्वेश्चंस थे 62 तक, वो मैंने आपको बता दिए हैं। अब अपन चलते हैं सेक्शन बी की तरफ बेटा। ये आपके पास है सेक्शन बी। सेक्शन बी में क्वेश्चन कितने मिलेंगे आपको? 15, लेकिन कंपलसरी कितने हैं? 10 क्वेश्चन कंपलसरी हैं बेटा। तो इसका जो ऑर्गेनिक पोर्शन है वो मैं आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूं। तो इस सेक्शन बी का क्वेश्चन नंबर 86 देखें आप। कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स, आपको ये स्टेटमेंट्स चेक करने हैं और क्या देखना है, क्वेश्चन एक्चुअली क्या है, आइडेंटिफाई करेक्ट स्टेटमेंट, ये आपको देखना है। ये जो स्टेटमेंट्स है इसमें से करेक्ट स्टेटमेंट, सही कथन की पहचान करनी है। देखिए बेटा, a primary alcoholic group is present in serine amino acid. आपके एनसीईआरटी में अमीनो एसिड्स की एक टेबल बनी हुई है, 20 amino acid, 10 essential and 10 non essential. आपको उनकी स्ट्रक्चर्स याद करनी चाहिए बेटा, उनसे रिलेटेड क्वेश्चंस एग्जाम में रह सकते हैं, जैसे मैंने एक सैंपल के फॉर्म में आपको यहां दिया है। Primary alcoholic group is present in serine amino acid. Amino acid के लिए जो एक कॉमन स्ट्रक्चर है वो ये रहता है, ये इसमें जो आर है, ये आर सेरीन के लिए आर किसके इक्वल होता है बेटा? C H two O H, serine.
तो अगर मैं आर की जगह C H two O H attach कर देता हूं तो ये अमीनो एसिड किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? सेरीन में कन्वर्ट हो जाएगा। और C H two O H क्या होता है? प्राइमरी अल्कोहलिक ग्रुप है। आपको करेक्ट स्टेटमेंट देखना है तो ये स्टेटमेंट आपका करेक्ट है, ठीक है। सेरीन एमिनो अम्ल में एक प्राथमिक अल्कोहलिक समूह होता है, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, एक प्राथमिक अल्कोहलिक ग्रुप होता है। दूसरा है penta acetate of glucose reacts with N H two O H hydroxyl amine. Glucose का पेंटा एसीटेट NH2OH के साथ अभिक्रिया करता है। ग्लूकोज का एसिटाइलेशन करने पर पेंटा एसीटेट बनता है, यहां तक तो सही है, लेकिन बना हुआ पेंटा एसीटेट NH2OH के साथ रिएक्ट नहीं करता है, रिएक्ट नहीं करता है। ये वो रिएक्शन है जो ग्लूकोज की साइक्लिक स्ट्रक्चर को फेवर करती है, चक्रीय संरचना के पक्ष में है। इसका मतलब ये स्टेटमेंट गलत हो गया बेटा। पेंटा एसीटेट बनता है लेकिन वो बना हुआ पेंटा एसीटेट इसके साथ रिएक्ट नहीं करता है। In a dinucleotide a phosphodiester bond is located between five dash and three dash carbons of pentose sugar. एक डाइन्यूक्लियोटाइड में फॉस्फोडाइएस्टर बंध पेंटोज शर्कराओं के फाइव डैश तथा थ्री डैश कार्बनों के मध्य स्थित होता है। जब आप अमीनो एसिड पढ़, न्यूक्लिक एसिड पढ़ते हैं, न्यूक्लिक एसिड में आप न्यूक्लियोसाइड पढ़ते हैं और फिर न्यूक्लियोसाइड से न्यूक्लियोटाइड बनते हैं, तो वो न्यूक्लियोटाइड जब डाइन्यूक्लियोटाइड, ट्राइन्यूक्लियोटाइड, पॉलीन्यूक्लियोटाइड में कन्वर्ट होता है तो न्यूक्लियोटाइड्स आपस में फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड से बंधे होते हैं। तो वो फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड कहां पर प्रेजेंट होता है, ये बिल्कुल सही लिखा हुआ है, five dash and three dash carbons of pentose sugar, बिल्कुल सही है। आपके एनसीईआरटी में बकायदा ये स्ट्रक्चर बना रखी है बेटा, तो ये स्टेटमेंट भी सही दिया गया है। तो तीन स्टेटमेंट में से पहला और तीसरा स्टेटमेंट सही है। आपका आंसर क्या आएगा? फोर्थ। आपका आंसर क्या आएगा बेटा? Fourth. Pure NCERT based question. The major product of which reaction is given correctly. आपको रिएक्शन दे रखी है, प्रोडक्ट दे रखा है, अब आपको ये देखना है कि कौन सी रिएक्शन ऐसी है जिसमें मेजर प्रोडक्ट सही दिया गया है, ये पूछा गया आपसे। तो क्या पहले रिएक्शन में मेजर प्रोडक्ट सही है? यहां गड़बड़ है, यहां गड़बड़ है बेटा। क्यों गड़बड़ है? ये रिएक्शन पॉसिबल नहीं है। रीजन है यहां पर रेजोनेंस होता है, रेजोनेंस होने से यहां पर क्या आएगा बेटा? डबल बॉन्ड कैरेक्टर आ जाएगा, द्विबंध लक्षण आ जाएगा, तो बॉन्ड इजीली ब्रेक नहीं होगा, यानी कि फिनॉल HCl के साथ रिएक्ट नहीं करेगा, फिनॉल HCl के साथ रिएक्ट नहीं करेगा। तो करेक्ट पूछा है तो ये प्रोडक्ट नहीं बन सकता, तो ये आपका आंसर नहीं आ सकता है। सेकंड की बात करें, ब्रोमीन है, हीट है या आपके पास सनलाइट है, इस कंडीशन को अगर आपको दिया जाता है तो आपके माइंड में इमीडिएट क्या आना चाहिए? Bromine free radical. Free radical है तो आपके माइंड में इमीडिएट आना चाहिए हाइड्रोकार्बन रेडिकल से रिलेटेड बात। बेटा यहां देखो, यहां क्या है, ये कार्बन एलाइलिक कार्बन है, ये कार्बन एलाइलिक कार्बन है और फ्री रेडिकल भी बन रहा है। तो यहां पर क्या हो सकता है, दिमाग में सोचो। Free radical substitution at allylic position, allylic स्थिति पर मुक्त मूलक प्रतिस्थापन हो सकता है एलिलिक पोजीशन पर, क्योंकि allylic free radical is resonance stabilised free radical, allylic मुक्त मूलक अनुनाद द्वारा स्थायी हो जाता है। तो ब्रोमीन फ्री रेडिकल यहां पर या यहां पर दोनों में से कहीं पर भी अटैच हो रहा है, बिल्कुल सही दिया गया है। अब थर्ड की बात करें, क्या थर्ड में प्रोडक्ट सही दिया हुआ है? देखो बेटा ये तो यहीं गड़बड़ हो गया, पहला तो यहां गड़बड़ हो गया। दूसरा एचबीआर परऑक्साइड जब साथ साथ दिए हुए हैं तो आपके माइंड में क्या आना चाहिए? एंटी मार्कोनिकॉफ रूल, यानी कि फ्री रेडिकल एडिशन रिएक्शन, मुक्त मूलक योगात्मक अभिक्रिया आपके माइंड में आनी चाहिए। तो अगर फ्री रेडिकल एडिशन रिएक्शन मुक्त मूलक योगात्मक अभिक्रिया करेंगे और एंटी मार्कोनिकॉफ रूल लगाएंगे तो यहां पर ब्रोमीन को अटैच होना चाहिए था, यहां पर नहीं, ये तो यहां पर है, यहां भी प्रॉब्लम हो गई, यहां भी प्रॉब्लम हो गई, तो ये आपका आंसर कतई नहीं हो सकता है। फोर्थ की बात करें, अब देखो ये फिर आपके पास ऐसा आ गया, इसका मतलब आपके माइंड में क्या आना चाहिए? Chlorine free radical. Chlorine free radical है तो फ्री रेडिकल के बारे में सोचना है, तो ये बेंजीन से तो रिएक्ट नहीं करेगा। बेंजीन से रिएक्ट करने के लिए क्या होना चाहिए था? सीएल पॉजिटिव बनना चाहिए था, इलेक्ट्रॉन स्नेही इलेक्ट्रोफाइल बनना चाहिए था, तो ये तो इलेक्ट्रोफाइल नहीं है, इसका मतलब बेंजीन से रिएक्ट नहीं करेगा, ये तो बेंजीन से रिएक्ट कर गया, तो इसका मतलब ये गलत है। ये कहां पर अटैक करेगा? यहां पर अटैक करेगा एट बेंजाइलिक कार्बन, और रिएक्शन कौन सी करेगा ये? फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन, मुक्त मूलक प्रतिस्थापन अभिक्रिया करेगा। तो इसमें बेटा करेक्ट आंसर कौन सा है आपके पास? सेकंड करेक्ट आंसर आ गया। बात समझ में आ गई? ये सारे के सारे रिएक्शन एनसीईआरटी से ली हुई है बेटा। 88, which of the following is an addition homopolymer? योगात्मक भी होना चाहिए, समबहुलक भी होना चाहिए। पहला है ब्यूना एस। ब्यूना एस किससे बनता है? वन थ्री ब्यूटाडाइन और स्टाइरीन से बनता है। तो ये एडिशन तो है। पहला क्या है आपके पास? एडिशन प्लस साथ में क्या है? हेट्रो। योगात्मक भी है लेकिन साथ में कैसा है ये? विषम या कहें कोपोलीमर।
सहबहुलक। तो आपसे पूछा है एडिशन के साथ होमो होना चाहिए, ये तो हेट्रो आ रहा है, ये आंसर नहीं हो सकता। नाइलॉन सिक्स, सेकंड ऑप्शन की बात करें, नाइलॉन सिक्स, नाइलॉन सिक्स क्या है? क्या एडिशन होगा बेटा? नाइलॉन सिक्स एडिशन पॉलीमर नहीं है, कैसा है? कंडेंसेशन प्लस होमो, संघनन प्लस सम। तो यहां कंडेंसेशन आ रहा है, आपसे पूछा है एडिशन, ये भी आंसर नहीं हो सकता। टेफ्लॉन, टेफ्लॉन किससे बनेगा? C F two, C F two से बनेगा बेटा। एडिशन भी है और होमो भी है। होमो मतलब जिनके मोनोमर यूनिट सेम हो। कौन सा आंसर आ रहा है? थर्ड आंसर आ रहा है बेटा। टेरिलीन, टेरिलीन कैसा है? कंडेंसेशन भी है, संघनन भी है और हेट्रोपॉलीमर है, तो ये भी आंसर नहीं आएगा। आंसर क्या आएगा आपके पास? टेफ्लॉन बेटा। Which of the following statement is true? कौन सा कथन आपके पास सत्य है, ये आपसे पूछा गया बेटा। Brompheniramine is a tranquilliser, ये गलत है। ट्रांक्विलाइजर यहां पर ये गलत है बेटा, एक प्रशांतक नहीं है बेटा ये। ब्रोमफेनिरामिन क्या है? एंटी हिस्टामिन है, प्रतिहिस्टामिन, यह आंसर नहीं हो सकता। Tetracycline is a bacteriostatic antibiotic, tetracycline एक जीवाणुरोधी प्रतिजैविक है, ये बिल्कुल करेक्ट आंसर है। एंटीबायोटिक है, बैक्टीरियोस्टैटिक एंटीबायोटिक ब्रॉड स्पेक्ट्रम भी होता है, ये विस्तृत स्पेक्ट्रम में भी काउंट होता है बेटा। ये सब याद करने वाली चीजें हैं। Cimetidine is not an antacid, cimetidine एक प्रति अम्ल नहीं है, ये स्टेटमेंट गलत हो गया। Cimetidine is an antacid, cimetidine एक प्रति अम्ल होता है।
Noradrenaline is an anti fertility drug. Noradrenaline प्रतिजनन क्षमता औषध, ये भी गलत है। ये क्या रहता है? न्यूरोट्रांसमीटर है बेटा, ये क्या है? न्यूरोट्रांसमीटर है, एंटी फर्टिलिटी ड्रग नहीं है। तो ये स्टेटमेंट, तो करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा हुआ? Second. Question number 90, how many optically active stereoisomers are possible for butane two three diol? Butane two three diol आपको दिया हुआ है, आपसे पूछा है कितने स्टीरियो आइसोमर्स ऑप्टिकली एक्टिव प्रकाशिक सक्रिय होने चाहिए, यानी कि प्लेन पोलराइज्ड लाइट को रोटेट करने वाले होने चाहिए, यानी कि मॉलिक्यूल कैसा होना चाहिए? कायरेल होना चाहिए। तो पहले अपन इसके आइसोमर बना के देख लेते हैं क्या क्या पॉसिबल है। दो हो गए बेटा, और देख लेते हैं एक और। अब आ जाओ, यहां पर ये कायरेल सेंटर हैं, लेकिन आप देख पा रहे हैं इसमें पीओएस प्लेन ऑफ सिमेट्री आ रही है, सममित तल आ रहा है। इसका मतलब ये कैसा है? ऑप्टिकली इनएक्टिव, प्रकाशिक अक्रिय है, तो इसको छोड़ दो। ये मॉलिक्यूल कैसा है? कायरेल है। कायरेल मतलब ऑप्टिकली एक्टिव। ये मॉलिक्यूल भी कैसा है? कायरेल है। कायरेल मतलब ऑप्टिकली एक्टिव। तो आपसे पूछा है ब्यूटेन टू थ्री डाइओल के लिए कितने प्रकाशिक सक्रिय, एक और एक दो, ठीक है। 91, कंसीडर द फॉलोइंग रिएक्शन, निम्नलिखित अभिक्रिया पर विचार करो और आपको क्या करना है? आइडेंटिफाई ए। आपको क्या करना है इसमें?
ए को पहचाना है। कंसीडर the following reaction, निम्नलिखित अभिक्रिया पर विचार करो और इसमें ए को आइडेंटिफाई करना है। देखो ध्यान से, सी डबल बॉन्ड सी पर किसी तरह से कोई भी इफेक्ट नहीं होना चाहिए, ऐसा कोई रिएजेंट यूज नहीं करना जो सी डबल बॉन्ड सी के साथ रिएक्ट करता हो। क्या करना है, CH2OH को CHO में कन्वर्ट करना है। ऑक्सीडेशन रिएक्शन होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए? ऑक्सीडेशन रिएक्शन होनी चाहिए। तो KMnO4 use नहीं कर सकते क्योंकि ये डबल बॉन्ड पर इफेक्ट डालेगा और इसको फाइनली इसके बाद किसमें कन्वर्ट कर देगा, कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट कर देगा। ये ले सकते हैं PCC, pyridinium chlorochromate, primary alcohol को किसमें कन्वर्ट कर देता है, एल्डिहाइड में कन्वर्ट कर देता है। तो इसमें आपसे ये पूछा था, ए आंसर आ गया। टॉलेन रिएजेंट यूज नहीं होगा, ये भी इसके अंदर यूज नहीं होगा। आंसर क्या आ गया आपके पास, सेकंड आंसर आ गया। Which of the following is most stable carbocation, निम्न में से कौन सा सबसे ज्यादा स्थायी कार्बधनायन है? कार्बोकैटायन स्टेबिलिटी कैसे चेक करते हैं? डीलोकलाइजेशन ऑफ पॉजिटिव चार्ज, धनावेश का विस्थानीकरण करके। देखो इसमें पॉजिटिव चार्ज का डीलोकलाइजेशन है, लेकिन ये साथ में कैसा है, एरोमेटिक। ये कैसा है बेटा, एंटी एरोमेटिक, तो इसको तो भूल ही जाओ। इसमें डीलोकलाइजेशन रेजोनेंस के थ्रू नहीं है, डीलोकलाइजेशन तो है हाइपर कॉन्जुगेशन के थ्रू है। इसका डीलोकलाइजेशन किसके थ्रू होगा, हाइपर कॉन्जुगेशन के थ्रू होगा, रेजोनेंस के थ्रू तो नहीं है ना। तो ये भी आपका आंसर नहीं आएगा। इसका डीलोकलाइजेशन है, इसका भी है। इसमें जब आप डीलोकलाइजेशन करेंगे तो इसका एरोमेटिक रिंग डिस्टर्ब हो जाएगा बेटा। देखें आप ध्यान से, जब आप इसमें डीलोकलाइजेशन करेंगे तो आपके पास देखें बेंजीन रिंग का एरोमेटिक कैरेक्टर डिस्टर्ब हो गया, जबकि इसके अंदर डीलोकलाइजेशन करेंगे तो बेंजीन रिंग का ये ये सॉरी ये जो एरोमेटिक रिंग है ये एरोमेटिक ही रहेगी। तो अगर पॉजिटिव चार्ज डीलोकलाइज्ड भी होता है और एरोमेटिसिटी भी मेंटेन रहती है तो वो सबसे ज्यादा स्टेबल बनता है। तो यहां पर आंसर क्या रहेगा आपके पास, फर्स्ट आंसर है। रीजन समझ में आया, एरोमेटिक है। अब कुछ स्टूडेंट कहते हैं कि सर ये भी एरोमेटिक है, बिल्कुल सही है, एरोमेटिक तो है, लेकिन डीलोकलाइजेशन से एरोमेटिसिटी डिस्टर्ब हो गई। इसके डीलोकलाइजेशन से एरोमेटिसिटी डिस्टर्ब नहीं हो रही है। आप देखें जरा, अभी भी एरोमेटिक है ये। सेवन रेजोनेंस स्ट्रक्चर बनेगी, सेवन की सेवन कैसी होंगी, एरोमेटिक होंगी। इसलिए आंसर कौन सा आएगा इसमें, फर्स्ट आंसर आएगा।
ठीक है बेटा, अब ये इसके बाद वाले जो क्वेश्चन हैं वो फिजिकल और इनऑर्गेनिक CHEMISTRY के हैं। तो इस पेपर के फिजिकल और इनऑर्गेनिक CHEMISTRY से रिलेटेड जो क्वेश्चन हैं वो आपको नवरत्न जी करवाएंगे। Thank you. जय CLC।
हेलो स्टूडेंट्स, मैं Navratan Jangid, team chemistry team CLC, और आज अपन डिस्कस करने जा रहे हैं DCM MAJOR थर्ड का अपन सॉल्यूशन इनऑर्गेनिक और फिजिकल CHEMISTRY का। ऑर्गेनिक का आपका सॉल्यूशन हो चुका है, पैटर्न आपका नया है, जैसा कि आप जानते हैं, सर ने आपको बताया भी है। 35 क्वेश्चन आपके अलग सेगमेंट में है और सेक्शन बी के अंदर आपके पास 15 क्वेश्चन है, उनमें से आपको 10 क्वेश्चन करने एसेंशियल है। सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर यह है कि 3 घंटा है ना, टाइम आपको वही 3 घंटे का मिला है और क्वेश्चन आपके 20 टोटल पेपर में बढ़ गए हैं, तो ऑब्वियसली आपको स्पीड बढ़ानी पड़ेगी, क्योंकि ओएमआर का जो आपका टाइम है उसको तो आप रिड्यूस नहीं कर सकते। तो आप ये बात जरूर ध्यान रखें, क्वेश्चन पहले 180 थे और अब आपके क्वेश्चन 20 बढ़ चुके हैं, तो क्वेश्चन अटेम्प्ट आपको एग्जैक्टली देखना तो सारे क्वेश्चंस को पड़ेगा, तो आप निश्चित रूप से थोड़ा स्पीड वाला वर्क जो है आप थोड़ा इन पेपर्स के माध्यम से आप इसको स्पीड को मेंटेन करें। तो अपन डिस्कस करने जा रहे हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 63 क्वेश्चन आपका, जो कि मॉल कंसेप्ट का है। कंप्लीट पेपर आपका एनसीईआरटी बेस्ड था और इसी टाइप के क्वेश्चन NEET में आते हैं। तो क्वेश्चन देखते हैं अपन। The maximum number of molecules are present in, ये मॉल कंसेप्ट का क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है कि आपको चार कंडीशंस आपको दे रखी है और इन चारों कंडीशन में आपको मैक्सिमम नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स आपको पूछा है। तो सबसे पहले अपन बात करते हैं, जैसे आपको दे रखा है fifteen litre, 15 litre hydrogen gas आपको एसटीपी पर दे रखा है। जैसा कि आप जानते हैं कि एसटीपी पर एक मोल गैस, कोई सी भी गैस हो, एक मोल गैस का जो वॉल्यूम होता है वो 22.4 लीटर होता है। तो आपको अगर गिवन वॉल्यूम, वॉल्यूम दे रखा आपको 15, तो फर्स्ट ऑप्शन के अंदर 15 लीटर है। अगर इसको मोल में अपन कन्वर्ट करेंगे, अगर अपन इसको मोल में कन्वर्ट करेंगे तो अपन डिवाइड बाई 22.4, तो ये अपने पास मोल आ जाएंगे। और मोल को अगर अपने को कन्वर्ट करना है नंबर के अंदर, तो मोल हटाओ Na लगाओ, ठीक है ना। इतने मोल आपके पास आ गए, तो इसको अपन Na से अगर अपन मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपके पास क्या आ जाएगा, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स। अच्छा, नंबर किसका आएगा, जिसकी इंफॉर्मेशन गिवन है। हाइड्रोजन की इंफॉर्मेशन गिवन है तो ऑब्वियसली मोल हाइड्रोजन के थे, तो मॉलिक्यूल्स भी, मॉलिक्यूल्स भी किसके होंगे, हाइड्रोजन के। अपन नेक्स्ट डिस्कस करते हैं second option, 5 litre of nitrogen gas at STP. फिर से अपने को वॉल्यूम दिया है, कंडीशंस अपने को एसटीपी दे रखी है, इसका मतलब अपन मोल कैलकुलेट करने के लिए गिवन, गिवन वॉल्यूम अपॉन 22.4, ये अपने पास क्या आ गया बोलो, moles of nitrogen gas at STP. और अपने को कन्वर्ट करना है मॉलिक्यूल्स में, तो मोल को अगर मॉलिक्यूल्स में नंबर में कन्वर्ट करना है अपन मल्टीप्लाई करेंगे किससे बोलो, Na से। थर्ड ऑप्शन देखो, अगर आपको वेट दे रखा हो और मोल में कन्वर्ट करना हो तो divide by weight, which weight, molecular weight. तो यहाँ पर हाइड्रोजन दे रखा है आपको, तो वेट दे रखा आपको 0.5, ठीक है ना। और मोलर वेट कितना होता है हाइड्रोजन का, दो, ठीक है जी। ये अपने पास क्या आ गए, मोल्स ऑफ हाइड्रोजन, और कन्वर्ट करेंगे अपन इसको नंबर में मल्टीप्लाइड बाई एन ए, तो ये अपने पास नंबर आ गया। और जो आपके पास फोर्थ ऑप्शन में एग्जैक्टली उसके अंदर तो आपको वन मोल दे रखा है, तो वन मोल दे रखा है, इसको आपको नंबर में कन्वर्ट करना है, तो मोल हटाओ नंबर लगाओ, नंबर में कन्वर्ट हो गया। तो एग्जैक्टली तीनों ऑप्शन के अंदर अपन कुछ ना कुछ डिवाइड कर रहे हैं, है ना, और इसमें एग्जैक्टली एन है तो अपना आंसर कौन सा होगा, फोर। बहुत ही इजी सा क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं अपन। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 64। इसमें आपको दे रखा है फिर से ये मॉल कंसेप्ट का एक बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। ये जो क्वेश्चन है इसमें कई बार अपन सिली मिस्टेक कर देते हैं, ठीक है ना। तो इस क्वेश्चन को आप थोड़ा ध्यान से देखें। आपको एक तो a mixture of point two point three gram of formic acid and 4.5 gram of oxalic acid is treated with concentrate H2SO4। आपको बोल रखा है कि फॉर्मिक एसिड का 2.3 ग्राम और ऑक्सैलिक एसिड का 4.5 ग्राम आपको गिवन है, और इसको अपन ट्रीट करते हैं कंसंट्रेट H2SO4 के साथ में, तो क्या होगा, ऑब्वियसली उनकी अपन रिएक्शन करवाएंगे। कंसंट्रेट H2SO4 एक बहुत ही अच्छा ड्राइंग एजेंट है। कंसंट्रेट H2SO4 जो है वो एक बहुत ही अच्छा ड्राइंग एजेंट है, ड्राइंग एजेंट। और ड्राइंग एजेंट का काम क्या होता है, वो मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करता है। तो अपन रिएक्शन बहुत इजीली अपन इसको देख लेंगे। आगे इसको दे रखा है गैसियस मिक्सचर जो भी अपने पास बनेगा एज ए प्रोडक्ट, उसको अपन KOH से पास करेंगे, है ना। तो क्या होगा, देखो फॉर्मिक एसिड का आप फॉर्मूला जानते हो, ये आपके पास फॉर्मिक एसिड हो गया, ठीक है ना। अब फॉर्मिक एसिड को अपन कंसंट्रेट H2SO4 अगर यूज करेंगे तो आप जानते हो कि इसमें क्या होगा, अपने पास प्रोडक्ट क्या बनेगा, कार्बन मोनोऑक्साइड बनेगा, ठीक है जी। नेक्स्ट रिएक्शन अपन देख लेते हैं, ऑक्सैलिक एसिड। ऑक्सैलिक एसिड क्या होता है, H2C2O4, H2C2O4। जब अपन कंसंट्रेट H2SO4 इसके अंदर डालेंगे तो ड्राइंग एजेंट H2SO4 क्या करेगा, है ना, वाटर लॉस करेगा। तो यहां पर प्रोडक्ट के रूप में अपने को क्या बनेगा, CO बनेगा और CO2 बनेगा। बात क्लियर है। ये तो रिएक्शंस की बात हुई। अब इसमें आगे अपने को क्या बोला है कि evolved gaseous mixture is pass through KOH। तो मिक्सर में अपने पास क्या है, कार्बन मोनोऑक्साइड है और अपने पास क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड। आप जानते होंगे इनऑर्गेनिक में आपने पढ़ा होगा N2O, NO, CO, ये जो आपको मैंने तीन कंपाउंड बताए ये क्या है, न्यूट्रल ऑक्साइड है, मतलब किसी एसिड बेस के साथ में कोई बिहेवियर शो नहीं करेंगे। तो आप ये कह सकते हो कि अगर आप KOH की बात करो तो KOH यहां पर अपने पास क्या है, एक बेस है, ठीक है ना, ये क्या है, बेस। तो ये कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ में तो कोई रिएक्शन करेगा नहीं।
और अपन जानते हैं नॉन मेटल्स के ऑक्साइड क्या होते हैं बेसिकली, है ना, जनरली क्या होते हैं, एसिडिक। तो यहाँ पर ये CO2 क्या है, एसिड है या एसिडिक ऑक्साइड है, इसको अपन एसिडिक एनहाइड्राइड भी बोल सकते हैं, कार्बोनिक एसिड का एनहाइड्राइड है। तो यहाँ पर जब आप इस मिक्सर को KOH से पास करोगे तो क्या होगा, CO2 absorb हो जाएगी, एग्जैक्टली अपने पास बचेगा क्या, CO बचेगा। और उसी CO का अपने को पूछा क्या, STP पर शेष जो प्रोडक्ट है उसका वेट पूछा है। तो KOH पास करने के बाद में CO2 तो मिक्सर में रहेगी नहीं, तो यहाँ पर कार्बन मोनोऑक्साइड की एग्जैक्टली अपन मोल कैलकुलेट कर लेते हैं और उसके बाद में अपन क्या करेंगे, उसको वेट में कन्वर्ट कर लेंगे। तो देखो इधर आपको फॉर्मिक एसिड का वेट दे रखा है और ऑक्सैलिक एसिड का भी आपको वेट दे रखा है, तो वेट को अपन कन्वर्ट करेंगे किसमें, मोल्स में। तो अपन डिवाइड करेंगे मोलर वेट से, ठीक है ना। तो यहां पर आपको 2.3 ग्राम इसका वेट दे रखा है, तो इसका मोलर वेट कितना होता है, है ना, 23, सॉरी 46। इसका मोलर वेट कितना होता है, 46। अब 46 हो गए तो इसका मतलब अपने पास कितने मोल हो गए, 120 मोल हो गए। इसी प्रकार से यहां पर ऑक्सैलिक एसिड का आपको कितना दे रखा है, 4.5 ग्राम। तो वेट दे रखा है तो आप मोलर वेट से डिवाइड करोगे और मोलर वेट यहां पर इसका ऑक्सैलिक एसिड का कितना होता है, 90। तो यहां पर आपको कितने मोल एग्जैक्टली आपको दिए थे, 120 मोल। स्टोइकियोमेट्री ये कहती है कि एक मोल से एक मोल बनेगा, एक मोल से एक मोल बनेगा, तो 120 मोल, 1/20 मोल से 1/20 मोल तो इस रिएक्शन से मिलेगा अपने को CO, और 1/20 मोल ही अपने को इस रिएक्शन से मिलेगा। तो एग्जैक्टली टोटल अपने पास CO कितना बना, ठीक है ना। तो अपन क्या करते हैं, थोड़ा सा पेज को अपन नेक्स्ट ले लेते हैं, इसको तो डिलीट कर दूं क्या, इसको अपन डिलीट कर देते हैं, चलो ठीक है ना, इसको अपन डिलीट कर देते हैं, डिलीट कर देते हैं इसको, या यहां लिख देते हैं अपन। तो आपके पास एग्जैक्टली टोटल CO कितना आया, टोटल CO आपके पास आया 120 मोल तो अपने को फॉर्मिक एसिड से मिला, और 1/20 मोल ही अपने को किससे मिला, ऑक्सैलिक एसिड से। तो टोटल CO के मोल अपने पास कितने आ गए, 1/10 मोल आ गए। और मोल को अपने को क्वेश्चन में पूछा, अपने को एग्जैक्टली वेट पूछा है, ठीक है ना। तो मोल हटाओ, मोलर वेट लगाओ, वेट में कन्वर्ट हो जाएगा। तो 1/10 इंटू CO का मोलर वेट कितना होता है, 28। कितना होता है, 28। तो यहां पर आंसर आपके पास कितना आ जाएगा, 2.8 ग्राम। बात आपको समझ में आ गई होगी। तो अपन चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, देखते हैं आंसर कौन सा था अपना। इसको सबसे पहले अपन यहां से डिलीट करते हैं और उसके बाद में अपन बैक पे आ जाते हैं, ठीक है ना। हाँ, ये क्वेश्चन था, तो अपना आंसर कौन सा होगा, आंसर होगा अपना हाँ 2.8। तो क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। अब अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं अपन। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना 65। इस क्वेश्चन में अपने को क्या दे रखा है, which is the correct order of increasing energy of the listed orbital in the atom of titanium, है ना। इसका एटॉमिक नंबर अपने को दे रखा है और बहुत ही सिंपल सा एक क्वेश्चन है और इस टाइप के क्वेश्चन आते भी हैं एनसीईआरटी के अंदर, है ना। एनसीईआरटी पर बेस्ड ये क्वेश्चन है। तो इसमें आपको पूछा गया है ऑर्बिटल्स, तो आप टाइटेनियम आपको दे रखा है, टाइटेनियम आपको दे रखा है, हाँ टाइटेनियम आपको दे रखा है। तो टाइटेनियम के लिए आप जानते हो, आप पूरा कॉन्फ़िगरेशन लिख सकते हो। मैं लिख सकता हूं argon three D two four S two, इस टाइप से कॉन्फ़िगरेशन लिख सकता हूं। और इससे पहले अपन लिख सकते हैं कि थ्री एस थ्री पी, ये तो अपन थर्ड पीरियड में ही बढ़ चुके हैं, थर्ड पीरियड के अंदर इन सबसेल को तो अपन बढ़ चुके हैं। और ये टाइटेनियम फोर्थ पीरियड का एलिमेंट है जिसके अंदर थ्री डी और फोर एस के अंदर ये दोनों ऑर्बिटल भी इन्वॉल्व है। जैसा कि अपन जानते हैं एन प्लस एल रूल से फोर एस की एनर्जी क्या होती है, कम, फोर एस की एनर्जी कम होती है और उसके बाद में नंबर आएगा किसका, थ्री डी का। तो एग्जैक्टली आप ये कह सकते हो कि ये वाले ऑर्बिटल जो है वो इंक्रीजिंग ऑर्डर के अंदर एनर्जी के मामले में टाइटेनियम के लिए होंगे। बात क्लियर है? चलो जी अपन नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना, the number of spherical, the number of spherical nodes in three P orbital is are, है ना। तो आपको स्फेरिकल नोड्स के बारे में पूछा आपने, एटॉमिक स्ट्रक्चर का एक क्वेश्चन है, है ना, और इस पोर्शन से क्वेश्चन आता भी है। नोड्स के बारे में जैसा कि आप जानते हो, आप नोड्स के बारे में पढ़ते हो, दो टाइप की नोड होती है, कौन कौन सी, एक तो रेडियल नोड, रेडियल नोड और दूसरी कौन सी बोलो, एंगुलर नोड, ठीक है ना। रेडियल नोड को स्फेरिकल नोड भी अपन बोलते हैं, या इसको, है ना, स्फेरिकल नोड भी अपन इसको बोल सकते हैं। और इसके लिए कैलकुलेट करने का फॉर्मूला क्या होता है, N minus L minus one. और एग्जैक्टली एंगुलर नोड के लिए अपन बताते हैं कि एल के इक्वल होती है, ठीक है ना। तो यहाँ पर एन प्रिंसिपल क्वांटम नंबर है, एल यहाँ पर एजीमुथल क्वांटम नंबर है। तो जैसा कि अपन जानते हैं अपने को थ्री पी के लिए पूछा है, ठीक है ना, तो थ्री पी, तो यहाँ पर एन बराबर कितना है, तीन, पी के लिए एल का मान कितना होगा, वन, ठीक है ना। और उसके बाद में ऑर्बिटल्स के लिए M quantum number, magnetic quantum number पर काम में लेते हैं, जो minus one zero plus one हो सकती है, आप जानते ही हो, ठीक है ना, उनकी बात नहीं है। तो यहां पर तो ये है तीन माइनस एक माइनस एक, तो यहां पर अपने पास कितना आ गया, एक रेडियल नोड यहां पर होगा, ठीक है ना। रेडियल नोड, नोड का मतलब होता है कि ऐसा, ऐसी जगह जहां पर इलेक्ट्रॉन फाइंड की पॉसिबिलिटी, प्रोबेबिलिटी कितनी हो, जीरो, ठीक है ना।
आपने जाना होगा। अब अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, इसमें आंसर आपका कौन सा हो जाएगा, फर्स्ट। चलो जी नेक्स्ट क्वेश्चन अपन डिस्कस करने जा रहे हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं अपन। ये आपको क्वेश्चन दे रखा है, ये क्वेश्चन आपके पीरियोडिक टेबल केमिकल बॉन्डिंग से रिलेटेड क्वेश्चन है, ठीक है ना। आप oxidising power, electron negativity, electron affinity, ये सब चीजें आप पीरियोडिक टेबल में पढ़ते हो और बॉन्ड एनर्जी के संबंध में भी बातें आप केमिकल बॉन्डिंग के अंदर पढ़ते हो। चलो ठीक है, अपन बात करते हैं। सबसे पहले आपको बोला है which one of the following arrangement does not truly represent the property indicated against it. जो भी आपको दिया गया है उनमें से कौन सी प्रॉपर्टी जो है मैच सही नहीं कर रही है, ठीक है ना। तो सबसे पहला पॉइंट अपन लेते हैं इसके अंदर ऑक्सीडाइजिंग नेचर, तो वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है ना। इसके लिए मैं एक बार पेज जो है वो नेक्स्ट पेज ले लेता हूं, ठीक है ना, नेक्स्ट पेज ले लेता हूं। आपको एक तो पूछा है क्या, ऑक्सीडाइजिंग नेचर, सॉरी ऑक्सीडाइजिंग नेचर के बारे में आपके बारे में पूछा है, हाँ ये क्वेश्चन था और इसमें अपन ये पेज खाली काम में ले लेते हैं, ठीक है ना, ठीक है। तो देखो ऑक्सीडाइजिंग नेचर के बारे में आपको पूछा है, ऑक्सीडाइज है ना, इसमें अपन अगर बात करें कि फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, है ना, तो ऑक्सीडाइजिंग नेचर का मतलब ये हो गया, वैसे क्वेश्चन आप डायरेक्टली कर सकते थे लेकिन मैं ये बोल रहा हूं कि F2 जो है बेसिकली F2 से 2F minus aqueous तक की कंप्लीट प्रोसेस जो है उसका ऑक्सीडाइजिंग एक्शन शो करती है, ठीक है ना। तो इसके अंदर आप जानते हो सबसे पहले तो बॉन्ड ब्रेक होगा, ठीक है ना, बॉन्ड ब्रेक होगा और उसके बाद में आपको पता है कि फ्लोरीन गैसियस जो है ये F minus एक इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करेगा दोनों के लिए, तो two into delta H is one, ठीक है ना, इलेक्ट्रॉन एंथैल्पी लगेगी यहाँ पर इस प्रोसेस के अंदर। आइसोलेटेड गैसियस एटम एक इलेक्ट्रॉन लेता है तो जो एनर्जी रिलीज होती है या कभी कभी एब्जॉर्ब भी हो जाती है, जैसे नाइट्रोजन के केस में, इनर्ट गैस के केस में, तो ये रिलीज एनर्जी होती है बेसिकली। और उसके बाद में यहाँ पर हाइड्रोजन एनर्जी जो है वो इन्वॉल्व होती है। इस पूरे प्रोसेस में बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी, यहाँ पर अपने को बॉन्ड ब्रेक करना पड़ रहा है और ये एनर्जी तो आपको प्रोवाइडेड एनर्जी होती है, ये जनरली रिलीज होती है और इस केस में रिलीज हो रही है, और हाइड्रेशन एनर्जी भी क्या हो रही है, रिलीज हो रही है। तो एग्जैक्टली पूरे प्रोसेस का डेल्टा एच नेगेटिव होना चाहिए और जिसके लिए ज्यादा नेगेटिव होगा वो अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा या उसकी जो स्पीसीज जो मिलेगी वो ज्यादा स्टेबल होगी। चलो अपन क्लोरीन को कंपेयर करते हैं। क्लोरीन अगर ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का काम कर रहा है तो यहां पर भी बेसिकली बॉन्ड एनर्जी दो है ना गैसियस एटम के अंदर अपने ब्रेक कर दिया, यहाँ पर भी एनर्जी आपको देनी पड़ेगी, है ना, और उसके बाद में क्लोरीन इलेक्ट्रॉन लेगा, है ना, तो एक एटम के टर्म्स में अपन एक मोल के लिए डेल्टा एच इजी वन बोलते हैं, तो दो के लिए अपन मल्टीप्लाई कर देंगे क्योंकि मात्रा आश्रित प्रॉपर्टी होती है डेल्टा एच, है ना, एक प्रकार से एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी होती है। और यहाँ पर फिर हाइड्रेशन होगा तो हाइड्रेशन एनर्जी यहाँ पर इन्वॉल्व होगी, ये नेगेटिव एनर्जी होगी, ये नेगेटिव एनर्जी होगी और ये वाली एनर्जी क्या होगी, पॉजिटिव। तो इस प्रोसेस का डेल्टा एच भी कंप्लीट क्या होगा, नेगेटिव। तो जिसमें ज्यादा प्रोसेस एक्सोथर्मिक होगा वो आप कह सकते हो कि वो प्रोसेस इजी होगा, उसकी स्पॉन्टेनिटी ज्यादा होगी या अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा। तो आप कह सकते हो कि यहाँ पर आप जो है इस इसके लिए इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी तो किसकी ज्यादा होती है, क्लोरीन की as compare to fluorine, but bond dissociation energy जो है वो फ्लोरीन की काफी कम हो जाती है, ठीक है ना। क्यों? क्योंकि फ्लोरीन फ्लोरीन वैसे तो छोटे ऑर्बिटल जब ओवरलैप होते हैं तो एक्सटेंट ऑफ ओवरलैपिंग बहुत ज्यादा होता है, स्ट्रॉन्ग स्ट्रेंथ का बॉन्ड बनता है, बट यहां पर lone pair lone pair repulsion के कारण, lone pair lone pair repulsion के कारण एक्सपेक्टेड बॉन्ड एनर्जी से कम, मतलब Cl2 से भी एक प्रकार से Cl2 से बॉन्ड एनर्जी फ्लोरीन की क्या होगी, कम होगी। एग्जैक्टली क्वेश्चन बड़ा सिंपल था, आप पहले से जानते भी होंगे कि फ्लोरीन जो है एक बहुत अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है ना, क्लोरीन से भी अच्छा होता है। लेकिन एक क्वेश्चन ये भी आता है अपने पास, तो अपना आंसर जो है अपन चलते हैं एक बार पॉइंट पे चलते हैं भाई, पॉइंट पे चलते हैं अपन। पॉइंट है अपना ऑक्सीडाइजिंग नेचर का, ठीक है। तो ऑक्सीडाइजिंग नेचर जो फ्लोरीन का ज्यादा होगा, है ना, क्लोरीन का उससे कम, और उसके बाद ब्रोमीन का। एक क्वेश्चन आता भी है NEET में, काफी इंपॉर्टेंट, दो तीन बार आया हुआ भी है कि है ना, इलेक्ट्रॉन एफिनिटी क्लोरीन की ज्यादा है फ्लोरीन की तुलना में, फिर भी फ्लोरीन अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्यों है? Due to less bond dissociation energy of fluorine and आप हाई हाइड्रेशन एनर्जी, ये दो फैक्टर जो है वो इसके ऑक्सीडाइजिंग एजेंट को फेवर करते हैं, जिसके कारण क्लोरीन से अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। ये पॉइंट अच्छा था, इसलिए अपने थोड़ा आसपास का डिस्कशन किया है। इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी के बारे में आप अगर बोलना चाहो तो आप जानते हो कि फ्लोरीन की ज्यादा होगी, क्लोरीन की कम होगी, ब्रोमीन की और कम होगी। इलेक्ट्रॉन एफिनिटी की बात करना चाहो तो सेकंड पीरियड की जो एलिमेंट्स हैं, है ना, नीचे जाने पर इलेक्ट्रॉन एफिनिटी डिक्रीज होती है, बट यहां पर सेकंड से थर्ड जाते हो तो इंक्रीज होती है। इसका कारण क्या है कि second period extremely small size के, तो इनकमिंग इलेक्ट्रॉन जो है वो स्मॉल साइज के ऑर्बिटल में एंटर करता है, उससे क्या होगा, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा होने के कारण इनकमिंग इलेक्ट्रॉन को क्या होगा, रिपल्सन फील होगा, इससे इलेक्ट्रॉन एफिनिटी कम होगी as compare to large size of large size of orbitals of third period. Third period की तुलना में सेकंड पीरियड के जो ऑर्बिटल्स है उनमें इनकमिंग इलेक्ट्रॉन को ज्यादा रिपल्सन फील होता है, इसलिए इलेक्ट्रॉन एफिनिटी किसकी ज्यादा होगी, थर्ड की। तो ये चीज सही दे रखी है कि थर्ड पीरियड का क्लोरीन जो है, है ना, इसकी इलेक्ट्रॉन एफिनिटी ज्यादा होगी फ्लोरीन से, है ना, और फिर ब्रोमीन का नंबर आ ही जाएगा।
तो बॉन्ड एनर्जी की अपन बात कर ही चुके हैं कि बॉन्ड एनर्जी जो है वो यहाँ पर फ्लोरीन पर lone pair lone pair repulsion के कारण क्लोरीन से कम हो जाती है। तो ये ऑर्डर आपको गलत दे रखा है, तो आपका आंसर जो है ये ऑर्डर गलत दे रखा है, लेकिन आपका जो सही आंसर जो है वो आपको गलत ही पूछा है, एक सही मिलान नहीं है, तो ये वाला मिलान सही नहीं है, ये अपना आंसर होगा। बात क्लियर है? चलो जी अपन अब अपन डिस्कस करने जा रहे हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन अपना लेते हैं। ये वाला क्वेश्चन दे रखा है, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन आपको दे रखा है। सोडियम, मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम और सिलिकॉन आपको दे रखे हैं, ठीक है ना। और इसमें आपको पूछा गया है, एक तो साइज के बारे में पूछा है, है ना, आपको साइज के बारे में पूछा है। तो बेसिकली यहां पर आपको दे रखा है सोडियम, मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम और सिलिकॉन। इसका एटॉमिक नंबर 11 है, इसका 12 है, इसका 13 है और इसका कितना है 14। तो आप जानते हो कि यहां Z same है, Z क्या है same, Z same. Z effective क्या होता है, Z by E, है ना। आप ये कह सकते हो Z के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स के इनवर्सली प्रोपोर्शनल। तो इस साइड में जाने पर Z तो सेम है और इलेक्ट्रॉन निकालते जा रहे हैं अपन, एक इलेक्ट्रॉन निकाल लिया, दो इलेक्ट्रॉन निकाल लिए, तो आइसो इलेक्ट्रॉनिक सीरीज के अंदर Z same, तो इलेक्ट्रॉन कम होने पर Z effective बढ़ेगा और Z effective बढ़ेगा तो साइज जो है वो डिक्रीज होगी। तो कंटिन्यूअसली यहां पर साइज जो है वो डिक्रीज होगी। तो ऐसा ऑप्शन अपने पास कौन सा है, ये थर्ड ऑप्शन जो है वो अपना क्या होगा, करेक्ट होगा। अपन लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन लेने के लिए इसको अपन डिलीट कर देते हैं यहां से। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दे रखा है ये वाला, है ना, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। इसमें बेसिकली अपने को क्या दे रखा है, the hybridization of atomic orbital of nitrogen in NO2 plus, NO3 minus और NH4 plus. तो हाइब्रिडाइजेशन की अपने को बात कर रखी है, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। इसके अंदर सबसे पहले लेते हैं अपन NO2। देखो NO2 के बारे में आप जानते हो, NO2 के बारे में आप जानते हो कि इस टाइप से बेंट स्ट्रक्चर होगी और एक इलेक्ट्रॉन यहां पर होगा। बेसिकली अपन ट्रिक वाइज जब बात करते हैं तो ये बोलते हैं कि ऑड इलेक्ट्रॉन को अपन हाइब्रिडाइजेशन में काउंट नहीं करते हैं, तो यहाँ पर sp hybridisation होना चाहिए। जैसे CH3 dot है ना, CH3 radical में होता है, CH3 ये वाला, इसके अंदर कार्बन, इस इलेक्ट्रॉन को अपन हाइब्रिडाइजेशन काउंट नहीं करते तो sp2 hybridisation है यहाँ sp2। लेकिन इस वाले कंपाउंड के अंदर है ना ये हाइब्रिडाइज ऑर्बिटल में होगा, क्योंकि जब साइड एटम की एन ज्यादा होती है तो कॉन्ट्रैक्शन ऑर्बिटल होगा, और कॉन्ट्रैक्शन ऑर्बिटल होने के कारण ये ऑर्बिटल भी हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल के अंदर अपन काउंट करेंगे। तो यहां पर sp hybridisation की बजाय यहां पर हाइब्रिडाइजेशन कौन सा होगा, sp2 होगा। अब यहां पर अपने को ऑप्शन दिया NO2 plus. NO2 plus का मतलब ये इलेक्ट्रॉन आपने हटा दिया है, तो इलेक्ट्रॉन अगर आपने हटा दिया है तो यहां पर स्ट्रक्चर बेसिकली किस टाइप से होगी, ये वाली होगी। तो हाइब्रिडाइजेशन कौन सा होगा इसके अंदर, sp।
नेक्स्ट देखो NO3 three minus, NO three minus, तो NO3 three minus minus वाला सिंगल बॉन्ड से, बाकी डबल बॉन्ड से, लेकिन यहाँ पर मैक्सिमम कोवलेंसी नाइट्रोजन की चार, तो यहाँ पर कोऑर्डिनेट बॉन्ड, तो हाइब्रिडाइजेशन कौन सा हो जाएगा यहाँ पर sp2, ठीक है ना। चलो जी नेक्स्ट है NH4 plus. NH4 plus के अंदर ये नाइट्रोजन अपना था और इस नाइट्रोजन के अंदर लोन पेयर था जो इसने H plus को दे दिया, ठीक है ना। तो इसके अंदर हाइब्रिडाइजेशन कौन सा हो जाएगा बोलो sp3। तो ये बहुत ही आसान सा क्वेश्चन था, बट अपन ने डिस्कस कर लिया। तो अपना आंसर इसमें कौन सा जा रहा है, ये वाला जा रहा है थर्ड ऑप्शन, ठीक है ना। अब अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको जो भी दे रखा है अपन चलो डिस्कस करते हैं। The correct order of O O bond length in O2, H2O2 and ozone, इन तीनों के बारे में अपने को बात कर रखी है। जैसा कि अपन जानते हैं कि बॉन्ड लेंथ और बॉन्ड ऑर्डर इनवर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं, ठीक है ना। Bond order inversely proportional to bond length, ठीक है ना। ऐसा अपन क्यों बोलते हैं, यहाँ पर बॉन्ड स्ट्रेंथ भी लिख सकते हैं अपन, ठीक है ना। बॉन्ड ऑर्डर जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है बॉन्ड स्ट्रेंथ के। बेसिकली क्या होता है कि जब ऑर्बिटल्स की साइज बढ़ेगी, है ना, तब इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस बढ़ेगी, तब बॉन्ड लेंथ बढ़ेगी, और साइज ऑफ ऑर्बिटल अगर बढ़ती है, है ना, तो एक्सटेंट ऑफ ओवरलैपिंग डिक्रीज होता है, स्ट्रेंथ ऑफ बॉन्ड डिक्रीज होता है, ठीक है ना, बॉन्ड ऑर्डर डिक्रीज होता है। तो बेसिकली अपन बात करने जा रहे हैं, यहां पर अपने पास दे रखा है एक तो H2O2 दे रखा है, एक अपने को दे रखा है ओजोन दे रखा है, और एक दे रखा है अपने O2। आप स्ट्रक्चर बना लीजिए, इसकी ओपन बुक स्ट्रक्चर होती है, आप जानते होंगे। H2O2 hydrogen peroxide, जो हाइड्रोजन वाले चैप्टर में आपको डिटेल में कंपाउंड आता है। ओजोन की अपन बात करें तो ओजोन बिल्कुल SO2 के टाइप में स्ट्रक्चर रखेगा, बेंट स्ट्रक्चर रखेगा। और अपन बात करने जा रहे हैं ऑक्सीजन के बारे में, तो यहां पर बॉन्ड ऑर्डर कितना आ रहा है बोलो, यहां पर बॉन्ड ऑर्डर आ रहा है दो, यहां पर कितना आ रहा है बॉन्ड ऑर्डर 1.5, और यहां पर ऑक्सीजन ऑक्सीजन बॉन्ड ऑर्डर कितना आ रहा है वन। तो ऑब्वियसली जिसका बॉन्ड ऑर्डर जो है वो सबसे कम होगा उसके अंदर बॉन्ड लेंथ क्या होगी सबसे ज्यादा। तो आपका आंसर कौन सा होगा, फोर्थ आपका आंसर इसमें जाएगा, ठीक है ना। तो ये पैटर्न टाइप ऑफ क्वेश्चन है, इस टाइप के क्वेश्चन आपको NEET एग्जाम में बेसिकली पूछे जाते हैं, ठीक है। अब अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, इसको अपन इरेज कर देते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना ये वाला क्वेश्चन है जिसको अपन रीड करते हैं, बहुत इजी सा क्वेश्चन था। The BCl3 is a planar molecule BCl3 is a planar molecule whereas NCl3 is pyramidal, ठीक है ना। अब ये कंसेप्चुअल क्वेश्चन है, ठीक है ना, क्योंकि ऑप्शन जिस टाइप के दे रखे हैं ना अपने को, वो कंसेप्चुअल क्वेश्चन हो गया, ठीक है। ज्योमेट्री आप जो है, ज्योमेट्री में अगर कोई परफेक्ट आप सिमेट्रिकल ज्योमेट्री के बारे में सोचते हो, जैसे टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री हो गई, है ना, ट्राइगोनल बाइपिरामिडल ज्योमेट्री हो गई, ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री हो गई, तो परफेक्ट ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री अगर हो, है ना, तो उसमें आप जानते हो कि अगर साइड एटम डिसिमिलर हो, अलग टाइप के साइड एटम हो, तो आप जानते हो कि ज्योमेट्री में डिस्टोर्शन आपको समझ में आना चाहिए। अगर मान लो सेंट्रल एटम के चारों तरफ जो इलेक्ट्रॉन पेयर्स होते हैं वो दो टाइप के हो सकते हैं, बॉन्ड पेयर और लोन पेयर। बॉन्ड पेयर और लोन पेयर है तो दो दो इलेक्ट्रॉन ही, बट इनकी प्रॉपर्टीज में क्या है, अंतर है, इनका नेचर में डिफरेंस है। क्यों? बॉन्ड पेयर के इलेक्ट्रॉन दो के बीच में शेयर्ड होते हैं और लोन पेयर के इलेक्ट्रॉन फिक्स्ड कंडीशन में एटम के ऊपर होते हैं। तो repulsion due to lone pair is more than that of bond pair electrons. So अपन कह सकते हैं कि यहां पर साइड एटम यहां पर भी तीन है और यहां पर भी साइड एटम कितने हैं, तीन, लेकिन इसमें बॉन्ड पेयर कितने अपने पास, इसमें बॉन्ड पेयर अपने पास कितने हैं बोलो, इसमें बॉन्ड पेयर तीन है, या टोटल इलेक्ट्रॉन पेयर अपने पास कितने हैं यहां पर, तीन, जो सेंट्रल एटम के अराउंड है। यहां पर NCl3 की अपन बात करें तो यहां पर बॉन्ड पेयर तो एग्जैक्टली कितने होंगे, तीन होंगे, और एक लॉन पेयर भी प्रेजेंट है। एग्जैक्टली इसमें total number of electron pair around central atom वो कितने हैं टोटल, चार। तो आप एक चीज बताओ कि इसमें सेंट्रल एटम जैसे बोरोन है, उसमें तीन इलेक्ट्रॉन पेयर को मिनिमम रिपल्सन के साथ या मैक्सिमम बॉन्ड एंगल के साथ में आपको अरेंज करना है, तो उसका कॉन्फ़िगरेशन इसके अलावा दूसरा नहीं है। ये VSEPRT का बेसिक कॉन्सेप्ट है। तो यहां पर ये ज्योमेट्री इसकी क्या होगी, इसकी ज्योमेट्री क्या होगी बोलो, इसकी प्लानर ज्योमेट्री होगी, ट्राइगोनल प्लानर। लेकिन अगर मैं आपको कहूं कि NCl3 है तो NCl3 में टोटल चार इलेक्ट्रॉन पेयर है और इन चारों इलेक्ट्रॉन पेयर के बीच में कम से कम रिपल्सन हो ताकि स्टेबिलिटी क्या हो ज्यादा, तो कम से कम रिपल्सन के लिए इनका जो ओरिएंटेशन है वो यही पॉसिबल है, जिसके अंदर ज्योमेट्री अपने पास कौन सी आ रही है बोलो, पिरामिडल ज्योमेट्री आ रही है। तो ये बेसिक लॉजिक है, ठीक है ना। साइड एटम तीन थे, यहां पर भी तीन थे, बट एग्जैक्टली इसके अंदर प्रॉब्लम ये थी कि एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन पेयर प्रेजेंट है जिसके कारण ज्योमेट्री डिफर हो गई। तो यहां पर अपन ऑप्शंस पढ़ते हैं। BCl तथा NCl वन से अधिक ध्रुवीय है, पोलैरिटी ठीक है, पोलैरिटी के बारे में अगर अपन बात करें तो उससे ज्यादा अपने को डायरेक्ट लॉन पेयर वाला पॉइंट अपने को दिख रहा है, फोर्थ पॉइंट, यही आंसर होगा अपना। BCl3 के पास कोई लॉन पेयर नहीं है और यहां पर क्या होगा, लॉन पेयर प्रेजेंट है इसलिए पिरामिडल है।
अगर मान लो पोलैरिटी के बेसिस पर अगर आप डिस्टॉर्शन की बात करो, है ना, तो ज्योमेट्री वही होगी, उसके अंदर बॉन्ड एंगल चेंज होंगे केवल, ठीक है ना, बॉन्ड एंगल थोड़े स्लाइटली चेंज होंगे, लेकिन ऐसे प्लानर से पिरामिडल फंडामेंटल ज्योमेट्री चेंज हो जाए, ये तो कोई एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन पेयर के कारण ऐसा होगा। तो आंसर आपका कौन सा होगा यहाँ पर, फोर्थ। चलो जी अपन नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करने जा रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका एमओटी का क्वेश्चन है। क्वेश्चन बेसिक सा क्वेश्चन अपन लिया है। जैसा कि आप जानते हो कि वीबीटी अपन पढ़ते हैं और वीबीटी के अंदर जो है, है ना, कुछ कमियां होती है, उसको अपन एमओटी के अंदर इंप्रूव करते हैं। जैसा कि ऑक्सीजन के अंदर पैरामैग्नेटिज्म अपन एमओटी से समझाते हैं, ठीक उसी प्रकार से कुछ मॉलिक्यूल्स के एग्जिस्ट करता है या फिर एग्जिस्ट नहीं करता उसको भी अपन समझा सकते हैं। आपने मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम आपने उसमें पढ़ा है, ठीक है ना, तो आप जानते हो कि एटॉमिक ऑर्बिटल्स जो होते हैं, एटॉमिक ऑर्बिटल्स से है ना बीएमओ बनते हैं और एबीएमओ बनते हैं। आप जानते हो बीएमओ बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल और ये क्या है, एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स। तो एटॉमिक ऑर्बिटल्स जो हैं, इन एटॉमिक ऑर्बिटल्स से जितनी बीएमओ की एनर्जी कम होती है उतनी ही एबीएमओ की क्या होती है, ज्यादा। अब अगर मान लो इलेक्ट्रॉन्स बीएमओ में जाते हैं, लेस एनर्जी, ये एनर्जी का आप एरो समझ सकते हो, कम एनर्जी वाले में जाते हैं तो स्टेबलाइजेशन होगा। तो entering of electrons in BMO stabilize molecule, है ना, और एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स में जितने इलेक्ट्रॉन जाते हैं वो मॉलिक्यूल को डिस्टेबलाइज करते हैं। तो बेसिकली एग्जैक्टली कितने इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा है बीएमओ के अंदर, उनके कारण अट्रैक्शन बनता है मॉलिक्यूल के बीच में, ठीक है ना। और दो इलेक्ट्रॉन का मतलब एक बॉन्ड, तो बॉन्ड ऑर्डर अपन इस टाइप से निकालेंगे, ठीक है ना। तो बॉन्ड बनने के लिए शर्त अपने पास क्या है कि या तो NB greater than NB greater than NA होना ही चाहिए। Number of electrons in bonding molecular orbitals should be more than that of electrons in ABMO, ये कंडीशन होनी चाहिए मॉलिक्यूल के बनने के लिए। अगर आप ये कहते हो कि NB बराबर NA है या NB से NA ज्यादा है, क्या ऐसा ऐसा भी हो सकता है क्या, है ना, बीएमओ के बजाय एबीएमओ के इलेक्ट्रॉन ज्यादा हो, एक्साइटेशन के केस में हो सकता है। तो आप कह सकते हो कि इन दोनों कंडीशन के अंदर मॉलिक्यूल एग्जिस्ट नहीं करेगा, डज नॉट एग्जिस्ट, और यहां पर एग्जिस्ट करेगा। तो आपने को पूछा क्या इसमें कि सामान्य परिस्थितियों में कौन सी स्पीसीज का अस्तित्व नहीं है, तो B two B two total electron कितने हो गए इसके पास, एट इलेक्ट्रॉन्स हो गए। तो एट इलेक्ट्रॉन्स हो गए तो आप sigma one S sigma star one S दो दो इलेक्ट्रॉन आपने भर दिए अभी तक, है ना, और फिर sigma two S sigma star two S के अंदर दो दो इलेक्ट्रॉन भर दिए, हो गए आठ इलेक्ट्रॉन। तो आपने देखा कि चार इलेक्ट्रॉन बीएमओ में है और चार ही क्या है एबीएमओ में, तो ये वाला केस अपना बन रहा है, इसका मतलब ये वाला स्पीसीज जो है वो एग्जिस्ट नहीं करेगा। अपना आंसर कौन सा जाएगा, बी टू। इसी प्रकार से एन ए टू भी एग्जिस्ट नहीं करता है क्योंकि वहां पर भी इलेक्ट्रॉन जो है वो बीएमओ एबीएमओ में क्या होंगे, बराबर।
चलो जी, ये बेसिक बातें तो आप जानते हो। अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है ये वाला, फिजिकल CHEMISTRY थर्मोडायनेमिक्स का क्वेश्चन है और इसमें बेसिकली अपने को इंटरनल एनर्जी और एंथैल्पी इन दोनों के बीच का रिलेशन आपको पता होगा। क्वेश्चन पहले पढ़ लेते हैं अपन। If delta is the heat of reaction for this, है ना, इस रिएक्शन के लिए आपको डेल्टा ई का मान दे रखा है एट कांस्टेंट वॉल्यूम, है ना, the delta H heat of reaction at constant pressure, then the correct relation is. सबसे पहली बात तो ये कि आपने फ्लॉट से आप चीजों को समझ सकते हो, ठीक है ना। डेल्टा ई जो है ये बेसिकली हीट जो है ना, ये अपन ये कह सकते हैं ये डेल्टा ई बराबर Q plus W, ठीक है ना, ये फ्लोट का एक बेसिक फॉर्मेट है। अगर अपन बात करें कांस्टेंट वॉल्यूम, कांस्टेंट वॉल्यूम तो कांस्टेंट वॉल्यूम पर थर्मोडायनेमिक वर्क कितना हो जाएगा, जीरो। तो बेसिकली हीट ही एक प्रकार से क्या है, delta E at constant volume, at constant volume. Constant volume पर अगर आपको Q भी बोला जाता तो वो भी क्या था, डेल्टा E था। यहां तो बेसिकली इसने ये वर्ड यूज कर लिया डेल्टा E, लेकिन अगर उसने ये बोल देते क्वेश्चन में कि हीट एट कांस्टेंट वॉल्यूम, तो इसका मतलब ही क्या निकलता, डेल्टा E, ठीक है। और इसमें आपको ये अगर नहीं भी देते, डेल्टा एच नहीं भी देते, तो heat of reaction at constant pressure, इस फ्लोट का ही कंक्लूजन निकलता है कि कांस्टेंट प्रेशर पर क्यूपी बराबर डेल्टा एच आता है, ठीक है ना। तो आपको अगर डेल्टा एच कई बार क्वेश्चन आता है बहुत अच्छा, इसके अंदर अगर आपको डेल्टा एच नहीं भी बोलते और आपको इनडायरेक्टली बोलते कि है ना हीट एट कांस्टेंट प्रेशर, तो उसका मतलब भी क्या निकलता है, एंथैल्पी। और थर्मोडायनेमिक्स में आपने पढ़ा होगा delta H delta E plus delta N G R T, ये रिलेशन आता है डेल्टा एच और डेल्टा ई में। और डेल्टा एन जी यहां पर क्या है, है ना, difference of gaseous moles of reactant and product, product और रिएक्टेंट, ठीक है ना। तो gaseous moles of product minus gaseous moles of reactants, gaseous mole of product minus gaseous mole of reactant, इसको अपन बोलते हैं difference of moles of gaseous, है ना, गैसियस। तो डेल्टा एनजी का मान इस रिएक्शन के लिए कितना होगा, देखो इधर H2O liquid है, ये भी लिक्विड है आपके पास, तो यहाँ पर गैसियस मोल का difference two minus three minus one आ रहा है, कितना आ रहा है, माइनस वन। तो यहाँ पर डेल्टा एनजी की जगह जैसे ही आप माइनस वन रखोगे तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, डेल्टा एच बराबर delta E minus R T, ठीक है ना। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन था। तो अपना आंसर इसमें कौन सा मैच कर रहा है, आंसर आपका मैच कर रहा है कौन सा, सेकंड। बात क्लियर है। अपन नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका ये फिर से क्वेश्चन अपने पास थर्मोडायनेमिक्स का है। थर्मोडायनेमिक्स में आपने एक तो कंबसन की एंथैल्पी को ध्यान से पढ़ा होगा और एक आपने बॉन्ड एनर्जी को भी ध्यान से पढ़ा होगा। बेसिकली इसमें क्या क्या दे रखा है आपको, एच एच की बॉन्ड एनर्जी दे रखी है आपको, सी एल सी एल की आपको बॉन्ड एनर्जी दे रखी है और आपको पूछा क्या है एच सी एल की। तो आप रेस्पेक्टिव रिएक्शन आप लिख सकते हो, H two plus C L two बराबर टू एच सी एल आप लिख सकते हो, या फिर आप इस रिएक्शन को ऐसे भी लिख सकते हो, H2 यहाँ पर हाफ सी एल टू और यहाँ पर अपन ने एक मोल एच सी एल बना लिया, जो मर्जी आपकी। जैसे अपन इस रिएक्शन के लिए बात करें, लेकिन इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है कि जो बॉन्ड एनर्जी आपको दे रखी है ना, वो आपको पर मोल दे रखी है, ठीक है ना। तो यहाँ पर आप यूज करते हो तो ठीक है, बट यहाँ HCl वाली बॉन्ड एनर्जी यूज करते टाइम आपको दो से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, क्योंकि एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी है, डेल्टा एच जो है वो अमाउंट पर डिपेंड करेगा। और यदि आप इस रिएक्शन को यूज करते हो तो यहाँ पर तो एज it is आपको HCl की जो एक मोल की दे रखी है वो एनर्जी का फॉर्मूला आप काम में लोगे, वैल्यू काम में लोगे, बट यहाँ पर आपको हाफ करना पड़ेगा, ठीक है ना। और आपने देखा है कि कंप्लीट रिएक्शन का जो डेल्टा एच है वो basically summation of enthalpy of reactant side minus summation of enthalpy change of product, आपको ये करना पड़ेगा। ये जानते हो, आपने चैप्टर पढ़ी रखा है। अब आप यहां पर रिएक्टेंट माइनस प्रोडक्ट करना है तो H2 HH के आपको दे रखा है 430, तो 430 डिवाइड बाई 2, क्योंकि वो तो एक मोल की थी, ठीक है ना। रिएक्टेंट में हाइड्रोजन की मैंने, अब इसमें अपन क्लोरीन की भी ऐड कर देते हैं। क्लोरीन का आपको दे रखा है 240, तो हाफ कर लेते हैं अपन 120। 240 आपको दे रखा है, 240 आपको दे रखा है, इसको अपने हाफ कर लिया। ये तो रिएक्टेंट साइड की एंथैल्पी होगी टोटल, और प्रोडक्ट साइड में आपको HCl का दे रखा है माइनस, सॉरी ये अपने को फाइंड करना है, ये एंथैल्पी ऑफ HCl तो आपको फाइंड करना है, ठीक है ना। और आपको ये डेल्टा HR ये आपको दे रखा है माइनस नाइनटी, इसको अपन सोल्व करेंगे तो आप कर सकते हो। तो यहाँ पर ये HCl की एंथैल्पी कितनी आ जाएगी, HCl की एंथैल्पी आ जाएगी आपके पास कितनी, ये तो आ जाएगा आपके पास 215 प्लस 120, ठीक है ना। इसमें अपन ऐड कर देंगे कितना, 90। इसको आप सोल्व करोगे तो आप कर सकते हो, है ना। 335 और 90 कितने हो गए, 425। तो आपका आंसर कौन सा हो जाएगा, थर्ड। चलो जी नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अपन चलते हैं। सिली मिस्टेक इसमें अगर हुई है तो आप आगे ध्यान रखें, प्रोडक्ट माइनस अगर रिएक्टेंट आपने अगर किया है, नेक्स्ट क्वेश्चन अपन डिस्कस करने जा रहे हैं, ये वाला क्वेश्चन है the concentration of H plus and concentration of OH minus of a 0.1 molar aqueous solution of 2% ionized weak monobasic acid। तो आप जानते हो कि वाटर का जो आप ये फॉर्मूला जानते ही हो, H plus और OH माइनस, वीक एसिड आपको दे रखा है, तो वीक एसिड का आयोनाइजेशन आप जानते हो H plus plus A minus. तो यहाँ H plus की कंसंट्रेशन कितनी आ जाएगी बोलो, H plus की कंसंट्रेशन आ जाएगी C अल्फा। और जैसा कि अपन जानते हैं ये वाली वैल्यू तो यहाँ पर कितनी होगी, ten to power minus fourteen. H plus अपन यहाँ से निकाल लेते हैं, तो चलो H plus निकाल लेते हैं। C का मान कितना दे रखा है आपको, पॉइंट वन, ठीक है ना, पॉइंट वन आपको दे रखा है और टू परसेंट आपको दे रखा है ये, तो point one into two percent का मतलब टू बाई हंड्रेड आपने कर दिया। तो H plus की कंसंट्रेशन तो कितनी आ जाएगी बोलो, two into ten to power minus three. तो वैसे तो वैसे तो अगर अपन बात करें तो आंसर तो अपने को मिल गया है कि H plus की कंसंट्रेशन अपने को पहले पूछी तो, तो आंसर आ गया, बट अपन OH माइनस की कंसंट्रेशन भी पता कर लेते हैं। तो यहाँ पर H plus की कंसंट्रेशन अपन रख देते हैं two into ten to power minus three और आपको OH माइनस की कंसंट्रेशन आपको चाहिए, तो आप इसको कैलकुलेट करोगे तो कितना आ जाएगा, five into ten to power, तो आपका आंसर कौन सा होगा, थर्ड होगा, ठीक है ना। आप इसको सॉल्व करोगे तो आंसर कितना आएगा, five into ten to power minus twelve molar. चलो जी नेक्स्ट क्वेश्चन अपन डिस्कस करने जा रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, ये अपने पास क्वेश्चन है इक्विलिब्रियम का, ठीक है ना। इक्विलिब्रियम पर आप जानते हो कि इक्विलिब्रियम पॉइंट क्वेश्चन पढ़ लेते हैं पहले, क्या है, the reaction quotient for the reaction N two plus three S two बराबर two N three is given by this format, the reaction will process forward right side if, है ना। अब इसमें क्वेश्चन बड़ा इजी सा है, बट कई बार सिली मिस्टेक अपन ये कर देते हैं कि भाई राइट साइड है ना, राइट साइड का मतलब बैकवर्ड या फॉरवर्ड है ना, ये सिली मिस्टेक आपके अगर नहीं हुई है तो क्वेश्चन बहुत आसान था। तो इसमें अपने दाईं ओर विस्थापित होती है या राइट साइड का मतलब होगा फॉरवर्ड। आपको फॉरवर्ड डायरेक्शन में बेसिकली आपको पूछा है कि रिएक्शन कौन से डायरेक्शन में शिफ्ट होगी। आप जानते हो इक्विलिब्रियम पॉइंट पर पीवीटीसी कांस्टेंट हो जाते हैं, प्रेशर वॉल्यूम टेम्परेचर कंसंट्रेशन सब क्या हो जाते हैं, कांस्टेंट। लगता आपको स्थिर है बट एग्जैक्टली वो है ना डायनेमिक होता है। अब उस कंडीशन इक्विलिब्रियम पॉइंट पर कंसंट्रेशन ऑफ प्रोडक्ट रिएक्टेंट सब क्या हो गए, कांस्टेंट। बट अगर मान लो अपन रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन चेंज कर दें, प्रोडक्ट की कर दें, तो इक्विलिब्रियम अपना शिफ्ट होगा। तो आप जानते हो कि इक्विलिब्रियम पॉइंट पर ये जो आपको दे रखा है, ठीक है ना, ये जो आपको दे रखा है फॉर्मेट, N two लिखा हुआ है, मैं एक बार फिर लिख देता हूं H2, ये फॉर्मेट। इक्विलिब्रियम पॉइंट पर Q का मान ही एक प्रकार से इक्विलिब्रियम कांस्टेंट है। अगर वो कंसंट्रेशन के टर्म्स में है तो अपन ने कैसे लिख दिया, और इक्विलिब्रियम पॉइंट के अलावा अन्य पोजीशन पर अपन इसको Q से डिनोट करेंगे, अपन reaction quotient as in terms of concentration. तो एग्जैक्टली अपने पास ये दे ही रखा है। अब आपको पूछा क्या है इस क्वेश्चन के अंदर कि फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाने के लिए कौन सी कंडीशन होगी, तो देखो at equilibrium, at equilibrium Q और कैसी क्या होंगे, बराबर। और अगर मान लो Q का मान ज्यादा हो कैसी से, कब होगा, जब प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन ज्यादा होगी तभी Q का मान कैसी से क्या आएगा, ज्यादा। इस कंडीशन में अपने पास इक्विलिब्रियम बैकवर्ड डायरेक्शन में शिफ्ट होगा, ठीक है ना। और नेक्स्ट कंडीशन अपने पास बनती है कि Q का मान क्या हो, कम हो कैसी से, तो इक्विलिब्रियम पॉइंट से अगर NH3 concentration कम होगी तभी Q का मान कैसी से क्या होगा, कम। तो आप कह सकते हो प्रोडक्ट कंसंट्रेशन अगर कम होगी तो equilibrium shift in right side, तो अपना आंसर कौन सा जाएगा इसके अंदर, फोर्थ। चलो जी नेक्स्ट अपन क्वेश्चन अपन डिस्कस करने जा रहे हैं, ये वाला क्वेश्चन है, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का क्वेश्चन है, है ना। और ये क्वेश्चन एक बार आया हुआ भी NEET में, काफी इंपॉर्टेंट है, और इसका अपन कंक्लूजन बेस अपन इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन करते हैं, ठीक है ना। Consider the change in oxidation state of bromine corresponding to different EMF values as shown in the diagram below. आपको ये सारी स्पीसीज दे रखी हैं और आपको दिखाई दे रहा होगा या पेपर आपके हाथ में होगा, इनके वोल्टेज की वैल्यू भी आपको यहाँ पर दे रखी है। तो basically B R O four minus, मैं थोड़ा हाईलाइट करके लिख देता हूं, यहाँ पर दे रखा है 1.82 वोल्ट और ये जा रहा है B R O three minus में। उसके बाद में दे रखा है आपको 1.5 वोल्ट दे रखा है, एच बी आर ओ यहाँ पर बन रहा है, और उसके बाद में यहाँ पर वैल्यू दे रखी है 505 वोल्ट, ये 5 है ना, 0 वोल्ट है ये, ठीक है। उस एच बी आर ओ के बाद में अपने पास बन रहा है बी are to और उसके बाद में बन रहा है बी आर माइनस, और यहाँ पर वैल्यू दे रखी है 1.0652 वोल्ट। अब बेसिकली कोई भी प्रोसेस हो उसके लिए जरूरी है कि स्पॉन्टेनियस प्रोसेस होना चाहिए, उसके लिए डेल्टा जी का मान क्या होना चाहिए, नेगेटिव। और आप कैलकुलेट करते हो फॉर्मूला आप जानते हो माइनस एन एफ ई। अब यहाँ पर है ना पूछा गया है which species show disproportionation. Disproportionation a type of redox reaction है जिसके अंदर इंट्रामोलिकुलर रिडॉक्स का एक टाइप है। इंट्रामोलिकुलर में एक एटम का ऑक्सीडेशन होता है, दूसरे का रिडक्शन होता है, बट अगर वो सेम ही एटम में ऑक्सीडेशन और रिडक्शन अंडर वो हो, है ना, तो आप कह सकते हो कि वहां पर डिस्प्रपोर्शनेशन होगा। एक तो सिंपल इंट्रामोलिकुलर होती है, है ना, और एक होती है इंट्रामोलिकुलर बट उसमें जो एटम जो ऑक्सीडाइज जो रिड्यूस हो रहा है वो एटम सेम ही हो। इसका मतलब ये हुआ कि बी आर ऑक्सीडाइज भी हो रिड्यूस भी हो, ठीक है ना। तो अपन सबके लिए चेक कर सकते हैं। यहाँ पर ऑक्सीडेशन स्टेट कितना आ रहा है, प्लस सेवन, और यहां पर कितना आएगा प्लस फाइव, और यहां पर ऑक्सीडेशन स्टेट कितना आएगा तो यहां पर आ जाएगा प्लस थ्री प्लस वन, और यहां पर कितना आ जाएगा जीरो, और यहां पर कितना आएगा माइनस वन। तो अपन सभी के लिए अगर अपन ऑक्सीडेशन स्टेट के डिक्रीजिंग ऑर्डर के अंदर अपन इस टाइप से रखते हैं तो ये पैटर्न जो लैटिमर डायग्राम के रूप में भी अपन बोलते हैं, ठीक है ना। अगर इस टाइप से ऑक्सीडेशन स्टेट में चेंज हो, ग्रेजुअली चेंज हो रहा हो, तो अपन इसको डिक्रीजिंग ऑर्डर में अगर अपन रखना चाहें तो मैं आपको कंक्लूजन बता देता हूं कि ए नोट जो है वो राइट साइड वाला अगर ज्यादा है लेफ्ट लेफ्ट साइड वाले से, है ना, तो डेल्टा जी का मान नेगेटिव आएगा और डिस्प्रपोर्शनेशन रिएक्शन होगी। बात क्लियर है? डिस्प्रपोर्शनेशन के लिए आप जो दो फॉर्मेट में आप रिएक्शन बनाओगे, एक साइड में अपने पास ऑक्सीडाइज हो रहा है, एक में रिडक्शन हो रहा है, दोनों का delta G one delta G two आप जोड़ोगे तो कंप्लीटली डेल्टा जी का मान नेगेटिव आएगा, तभी तो वो डिस्प्रपोर्शनेशन रिएक्शन पॉसिबल हो पाएगी। तो ये आप ध्यान रखें कि अगर मान लो इस टाइप से आपको एक पैटर्न दे रखा है तो आप ऑक्सीडेशन स्टेट के डिक्रीजिंग ऑर्डर के अंदर आप इस टाइप से डायग्राम टाइप में बनाएं, इसको अपन लेटिमर डायग्राम बोलते हैं। और जिस स्पीसीज के लिए अपने को चेक करना है उस स्पीसीज के राइट हैंड साइड का जो वोल्टेज है वो लेफ्ट हैंड साइड से अगर ज्यादा है तो आप उस स्पीसीज, पर्टिकुलर स्पीसीज के लिए बोल सकते हो कि डिस्प्रपोर्शनेशन होगा। एज ए कंक्लूजन मैं आपको ये पॉइंट बता रहा हूं। अब आप देखो इधर, तो अगर अपन इस स्पीसीज के बारे में सोचें तो इसमें तो लेफ्ट वाला ज्यादा है। इस एच बी आर ओ के बारे में अगर अपन सोचें तो एच बी आर ओ के लिए आप जानते हो कि राइट हैंड साइड में जो वैल्यू दे रखी है वो ज्यादा है और ये वाली क्या है, कम है, ठीक है ना। तो आप ये कह सकते हो कि एच बी आर ओ जो है ये अगर डिस्प्रपोर्शनेशन में जाएगा तो डेल्टा जी नेट जो है वो क्या आएगा आपके पास, नेगेटिव होगा और प्रोसेस पॉसिबल होगा। तो आपका आंसर कौन सा जाएगा, एच बी आर ओ। अगर ये ट्रिक आपको किसी किसी स्टूडेंट को मान लो समझ नहीं आ रही है तो एक क्वेश्चन आपके और है, आपने सॉल्व किया होगा कॉपर वाला, जो आपके नेक्स्ट आगे क्वेश्चन है उसमें अपन अलग पैटर्न से डिस्प्रपोर्शनेशन को मैथमेटिकली आपको बताएंगे। तो बात क्लियर हो गई होगी। अब अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना ये वाला, the pair of compound that can exist together is, है ना। कंपाउंड्स के पेयर हैं, दो दो कंपाउंड्स आपको साथ में रख दिए अपन, तो कौन साथ में रह सकते हैं? अगर रिएक्शन उनके बीच में ना हो तो साथ में रह सकते हैं। बात क्लियर है? तो आपको पता होना चाहिए एसिड बेस से रिएक्शन करता है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट और साथ में अगर रिड्यूसिंग एजेंट है तो रिडॉक्स हो जाएगी, रिएक्शन हो जाएगी। अपन चाहते हैं रिएक्शन ना हो, वो दोनों साथ में रहे, तो उसके लिए अपन चलो चेक करते हैं। आपने इनर्ट पेयर इफेक्ट पढ़ा होगा, ठीक है ना। इनर्ट पेयर इफेक्ट में अपन जानते हैं इनर्ट पेयर इफेक्ट आपने पढ़ा होगा। इनर्ट पेयर इफेक्ट जो है वो पी ब्लॉक में बेसिकली अपन डिस्कस करते हैं, और पी ब्लॉक में भी स्पेशली थर्टींथ, फोर्टींथ और फिफ्टींथ ग्रुप के अंदर, है ना। Inert pair effect, pair inert हो जाता है, नीचे जाने पर एनएस इलेक्ट्रॉन पर अट्रैक्शन बढ़ता जाता है, जिसके कारण एनएस इलेक्ट्रॉन्स के बॉन्ड में पार्टिसिपेट करने की टेंडेंसी कम हो जाती है। और आप एज ए कंक्लूजन आप बोल सकते हो कि नीचे जाने पर लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट की स्टेबिलिटी बढ़ेगी ग्रुप के अंदर। पी ब्लॉक के इन ग्रुप्स में नीचे जाने पर लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट की स्टेबिलिटी बढ़ेगी और हायर की स्टेबिलिटी घटेगी। फॉर एग्जाम्पल फॉर एग्जाम्पल जैसे arsenic, antimony, bismuth, arsenic, antimony, bismuth, यहां पर लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट तो हो गई प्लस थ्री और हायर ऑक्सीडेशन स्टेट कौन सी हो गई, प्लस फाइव हो गई। तो मैं आपको बोल रहा हूं कि नीचे जाने पर एनएस इलेक्ट्रॉन्स पर अट्रैक्शन बढ़ने के कारण लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट की स्टेबिलिटी नीचे जाने पर बढ़ती है, और लोअर एनएस पर अट्रैक्शन बढ़ने के कारण अगर वो पार्टिसिपेट नहीं कर पाते हैं तो लोअर की स्टेबिलिटी बढ़ेगी। तो नीचे जाने पर ऐसा होगा और हायर की स्टेबिलिटी घटेगी, हायर की स्टेबिलिटी घटेगी। और अपन एक कंक्लूजन इनर्ट पेयर इफेक्ट का और है कि बॉटम एलिमेंट की लोअर हायर से ज्यादा स्टेबल हो जाएगी। बॉटम एलिमेंट की लोअर जो है वो हायर से ज्यादा स्टेबल हो जाएगी। बॉटम एलिमेंट की लोअर जो है वो हायर से ज्यादा स्टेबल हो जाएगी। ये कंक्लूजन। बाकी में अगर आप इनको कंपेयर करना चाहोगे तो ऑर्डर क्या होगा, ये वाला होगा। ये इनर्ट पेयर का थोड़ा मैंने बेसिक्स आपको बता दिया। अब अपन चलो क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन पे चलते हैं अपन। FeCl3 है ना, FeCl3 Sn, तो Sn plus two में है, Sn plus two के अंदर है, ये प्लस फोर में जाना चाहेगा, ठीक है ना। और Fe plus three जो है, Fe plus three जो है वो एक प्रकार से प्लस टू के अंदर, तो आप ये जान सकते हो कि यहां पर रेडॉक्स हो जाएगी। अगर अपन HgCl2 और Sn इसकी बात करें तो ये प्लस फोर में और ये प्लस वन में जाना चाहेगा, तो आप ये कह सकते हो कि ये भी साथ में रिएक्शन कर लेंगे, क्योंकि Sn plus two की तुलना में कार्बन फैमिली की अगर अपन बात करें तो कार्बन फैमिली के अंदर SnPb ये है, G SnPb, यहाँ पर लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस टू और हायर ऑक्सीडेशन स्टेट कौन सी, प्लस फोर। नीचे जाने पर लोअर की स्टेबिलिटी बढ़ेगी, हायर की घटेगी, और बॉटम एलिमेंट की लोअर मोर है ना स्टेबल देन हायर, और बाकी में ये वाला केस होगा। तो मैं बात करने जा रहा हूं Sn की, तो Sn plus two less stable है, Sn plus two less stable है और Hg plus two भी लेस स्टेबल है, Hg plus में जाएगी तो यहाँ पर भी रिडॉक्स होगी, तो ये आंसर नहीं होगा अपना, ये भी आंसर नहीं होगा। और ये रिड्यूसिंग एजेंट है ही, आप जानते हो, ये इसको रिड्यूस कर देगा तो ये भी आंसर नहीं होगा। तो आपका आंसर कौन सा होगा, ये वाला, SnCl2 और FeCl2 दोनों एक प्रकार से ऑक्सीडाइज होने की टेंडेंसी रखते हैं। तो आपका आंसर ये है, इन दोनों के बीच में रिएक्शन नहीं होगी। आंसर कौन सा होगा, थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन लेते हैं, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका ये वाला क्वेश्चन, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। आपने हाइड्रोजन वाले चैप्टर में पढ़ा होगा कि एक तो CO और H2, CO और H2, इसको अपन सिंथेसिस गैस भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Synthesis gas. तो आपका यहां पर तो मैच हो रहा है ये वाला। अब अगर अपन बात करें, अब अपन बात करें टेम्परेरी हार्डनेस, टेम्परेरी हार्डनेस, तो आप जानते हो कि हार्डनेस का मतलब क्या होता है। ये आपके हाइड्रोजन वाले चैप्टर में जो वाटर की हार्डनेस का टॉपिक दे रखा है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बात आसान सी लगती है बट इसको थोड़ा ढंग से आप स्पष्ट हो इसके अंदर, है ना, क्लियर हो। हार्डनेस ऑफ वाटर जो है वो बेसिकली आप जानते हो मतलब क्या होता है उसका। अगर सोप जो है वाटर के अंदर फ्रॉथ्स नहीं बनाए, झाग नहीं बनाए, इसका मतलब वाटर कैसा है, हार्ड है। तो आप जानते हो कि सोप बेसिकली क्या होते हैं, सोडियम पोटेशियम सोप होते हैं, जो सॉफ्ट होते हैं, वाटर सोल्यूबल होते हैं। लेकिन अगर मान लो वाटर में कैल्शियम मैग्नीशियम आयन प्रेजेंट है तो कैल्शियम मैग्नीशियम की प्रेजेंस के कारण वो सोडियम पोटेशियम सॉफ्ट सोप जो है, जो सोल्यूबल सोप थी, वो कन्वर्ट हो जाती है इनसॉल्यूबल कैल्शियम मैग्नीशियम सोप में। और कैल्शियम मैग्नीशियम के प्रेजेंस के कारण जो आप बोल रहे थे कि सोडियम और पोटेशियम के जो अपने पास सोप थे, सॉफ्ट सोप थे, जिसको अपन वाटर सोल्यूबल अपन कह रहे हैं, वो इनसॉल्यूबल सोप में कन्वर्ट हो गए कैल्शियम और मैग्नीशियम के कंपाउंड के रूप में। तो इसलिए फिर वहां पर क्या होगा, इनसॉल्यूबल होने के कारण कैल्शियम और मैग्नीशियम सोप क्या होते हैं, इनसॉल्यूबल, तो इसके कारण वो साबुन जो है वो फ्रॉथ्स नहीं बनाता है। तो आप ये कह सकते हो कैल्शियम मैग्नीशियम, और बेसिकली कैल्शियम मैग्नीशियम भी बाइकार्बोनेट, क्लोराइड, सल्फेट के रूप में अगर प्रेजेंट होते हैं तो हार्डनेस आती है। लेकिन अगर कैल्शियम मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट के रूप में है तब टेम्परेरी हार्डनेस आती है, क्योंकि सिंपल बॉईल करने से ही अपन ये हार्डनेस दूर कर सकते हैं। लेकिन अगर मान लो कैल्शियम मैग्नीशियम के क्लोराइड और सल्फेट हैं तो सिंपल वे में अपन उसकी हार्डनेस को रिमूव नहीं कर सकते, तो वो परमानेंट हार्डनेस कहलाती है। तो आंसर यहां पर कौन सा जाएगा, ये वाली, temporary hardness due to magnesium and calcium bicarbonate. B two S six very important, B two S six, B two S six जो है वो एक इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट कंपाउंड है, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट कंपाउंड है। अगर अपन बी टू एस सिक्स की बात करें तो बी टू एस सिक्स के बारे में अगर अपन बात करते हैं तो बी टू एस सिक्स के अंदर यहाँ पर जो मिडिल हाइड्रोजन है वो यहाँ पर आपको पता है ट्राइसेंट्रिक बॉन्ड बनाता है। कौन सा बॉन्ड बनाता है? Tricentric bond. और यहाँ पर जो हाइड्रोजन है ये ट्राइसेंट्रिक बॉन्ड, और यहाँ पर ये टर्मिनल हाइड्रोजन जो है, नॉन रिप्लेसेबल हाइड्रोजन जो है, है ना, ये वाली, तो ये पूरा एक बॉन्ड है। लेकिन ये स्पीशीज जो है वो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट कंसिडर करते हैं। तो अपन आंसर इसमें कौन सा बन रहा है अपने पास, B two S six N electron deficient हो गया, और एस टू ओ टू की स्ट्रक्चर आप जानते हो नॉन प्लानर, तो उसके हिसाब से आपका आंसर कौन सा बैठ रहा है, फोर्थ आंसर बैठ रहा है। अब अपन डिस्कस करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अपन चलते हैं।
ये अपन ने डिलीट कर दिया। नेक्स्ट अपन चलते हैं यहां पर, name of the type of structure of silicate in which one oxygen atom of SiO4 minus is said, ठीक है ना, वन ऑक्सीजन एटम। तो आपने सिलिकेट पढ़े होंगे और उस सिलिकेट के अंदर आप जानते हो सिलिकेट के अंदर SiO4 minus होता है। आप जानते हो कि ये स्ट्रक्चर कैसी होगी, बोलो टेट्राहेड्रल होगी। और इस टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर के अंदर इसको अपन ऐसे भी डिनोट कर सकते हैं, इसमें सेंट्रल एटम तो कौन होगा, सिलिकॉन होगा, और ये ऑक्सीजन होगा, एक ऑक्सीजन पीछे की ओर होगा, ठीक है ना। यहाँ पर माइनस एक ऑक्सीजन आपको दिखेगा नहीं। तो आपको बेसिकली क्या करना है, एक ऑक्सीजन अगर आपको क्या करना है, एक ऑक्सीजन शेड हो तो उसको अपन क्या बोलते हैं, उसको अपन बोलते हैं, देखो आप जानते हो कि जैसे H2SO4 है के दो मॉलिक्यूल है, उसको अपन अगर गर्म करें तो H two S H two O seven बनता है। तो यहां पर आपने पायरो सफिक्स पढ़ी होगी, आपने क्या पढ़ी होगी, पायरो प्रीफिक्स पढ़ी होगी आपने, माइनस एच टू ओ। ठीक उसी प्रकार से अगर अपन सिलिकेट की बात करें तो दो सिलिकेट को अपन जोड़ेंगे तो इसमें वाटर लॉस होगा, और वाटर लॉस होने पर S I O four minus four, ठीक है ना, उससे S I two O seven minus six ये स्पीसीज बनेगी। तो यहाँ पर एक एक से एच फोर, आप इसको पूरा लिख सकते हैं ऐसे H four S I O four के दो स्पीसीज मॉलिक्यूल है, उसमें से अपन वाटर लॉस कर देंगे तो यहाँ पर क्या बनेगा H six S I two O seven, ठीक है ना। तो ये दो में से अपन एक ये तो पायरो सफिक्स लगेगा, उसमें एक ऑक्सीजन अटैच होगी। कैसे, ये आपके पास एक एंटिटी होगी, यहाँ पर एक ऑक्सीजन और है, ठीक है ना, और दूसरा ये ये ऑक्सीजन हो गए, एक सेंटर में होगा, ठीक है ना, सेंटर में सिलिकॉन होगा, पीछे की साइड में होगा। तो इसके अंदर species minus one minus one minus one minus one minus one minus one, total charge इस एंटिटी पर कितना होगा, माइनस का सिक्स। तो ये पायरोसिलिकेट के अंदर ऐसा होता है, पायरोसिलिकेट के अंदर दो एंटिटी इस टाइप से जुड़ती है और एक ऑक्सीजन शेयर होता है। चलो जी अपन इसका कलर पहले वाला ले लेते हैं और इसको डिलीट करते हैं अपन, नेक्स्ट लेते हैं ये वाला। Which of the following oxide is amphoteric, तो ये तो आप जानते होंगे SnO2। इसमें क्या होगा, इसमें आपके नेक्स्ट लेते हैं अपन, ये वाला था तो SnO2, आप जानते हो क्या होगा, एम्फोटेरिक होगा, ये क्या होगा, बेसिक होगा, ये एसिडिक हो गया, ये एसिडिक हो गया, ठीक है ना। तो एम्फोटेरिक ऑक्साइड के बारे में तो आपको जानकारी होनी चाहिए। और कौन कौन से हैं, जैसे BeO हो गया, ZnO हो गया, Al2O3 हो गया, इसी प्रकार से V2O5 हो गया, V2O5 हो गया, है ना। आप डी ब्लॉक के अंदर भी जानते होंगे, MnO2 हो गया, MnO2 हो गया, Cr2O3 हो गया, और पी ब्लॉक के अंदर SnO2 के बारे में आप जानते ही होंगे। तो आपका आंसर जो है इसके अंदर कौन सा जाएगा, फर्स्ट। अब अपन डिस्कस करने जा रहे हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, consider the nitration of benzene using mix concentration of H2SO4 HNO3। ये ऑर्गेनिक का क्वेश्चन आपके आ गया बीच में। If a large amount of KHSO4 is added to the mixture the rate of nitration will be. चलो अपन देखते हैं इसके अंदर, ये बेंजीन के नाइट्रेशन का क्वेश्चन है। तो बेंजीन का नाइट्रेशन अगर अपन करवाते हैं, बेंजीन का नाइट्रेशन अगर अपन करवाते हैं, इसका मतलब NO2 plus ये आपको एंटिटी इसके अंदर ऐड करनी है, ठीक है ना। तो ये नाइट्रेशन हो गया। तो इसमें अपने को नाइट्रेटिंग एजेंट, नाइट्रेटिंग एजेंट के बारे में मेन सोचना होता है। तो नाइट्रेटिंग एजेंट के रूप में इस रिएक्शन में आप जानते ही होंगे मिक्स एसिड अपन काम में लेते हैं। तो मिक्स एसिड के रूप में इसमें क्या काम में लेते हैं, जैसा कि अपन आप मैकेनिज्म आपने पढ़ी है, H2SO4 और कंसंट्रेटेड HNO3 अपन लेते हैं, ठीक है ना, जो आपस में रिएक्शन करके क्या देते हैं अपने को, NO2 plus, ठीक है ना, और वो फिर अपन इसमें बेंजीन में ऐड कराएंगे। तो यहां पर आप जानते हो कि ये कंपैरेटिवली ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, ये क्या है, कंपैरेटिवली ज्यादा स्ट्रॉन्ग, ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, इसका मतलब ये H plus देगा, तो ये तो है ना ब्रॉन्स्टेड क्या हो गया, एसिड हो गया, तो ये H plus देगा तो क्या होगी इनके बीच की रिएक्शन क्या होगी, H2SO4 plus HNO3, ये H plus देगा तो अपने पास बनेगा HSO4 minus, और वो H plus ये लेगा, तो ये तो ब्रॉन्स्टेड एसिड हो गया और ये ब्रॉन्स्टेड बेस हो गया, ठीक है ना, ठीक है। जो H plus दे वो ब्रॉन्स्टेड एसिड और जो H plus ले वो ब्रॉन्स्टेड बेस। तो यहां पर ये बेस का काम कर रहा है और ये H plus लेगा, ऑक्सीजन पर अटैच होगा, है ना, तो वहां से H2O minus हो जाएगा, क्या माइनस हो जाएगा, H2O, और वहां से स्पीसीज अपने पास क्या बनेगी, NO2 plus. ये है। अब अपन इसमें क्या ऐड कर रहे हैं, ये तो कुछ रिएक्शन से रिलेटेड बात थी। अब इसमें अपन ऐड क्या कर रहे हैं, KHSO4 की अधिक मात्रा मिलाने पर क्या होगा। तो आप जानते हो कि KHSO4 ये रिएक्शन जो है इक्विलिब्रियम के अंदर दोनों साइड के अंदर रिएक्शन होगी, और अपने पास KHSO4 अपने को दे रखा है, तो KHSO4 किस टाइप से डिसोसिएट होगा, K plus plus HSO4 minus.
तो आप जानते हो कि इसमें प्रोडक्ट साइड की कंसंट्रेशन इसको मिलाने से बढ़ेगी और प्रोडक्ट साइड की कंसंट्रेशन बढ़ाने से क्या होगा, इक्विलिब्रियम है ना बैकवर्ड डायरेक्शन के अंदर शिफ्ट होगा। इक्विलिब्रियम क्या होगा, बैकवर्ड डायरेक्शन में शिफ्ट होगा, और इक्विलिब्रियम बैकवर्ड डायरेक्शन में शिफ्ट होगा तो आप जानते हो कि NO2 की कंसंट्रेशन फिर आपको कम मिलेगी। NO2 की कंसंट्रेशन अगर कम मिलेगी तो नाइट्रेशन क्या हो जाएगा आपका, स्लोवर। नाइट्रेशन कैसा हो जाएगा, स्लोवर। तो यहां आंसर आपका कौन सा आएगा, फोर्थ। चलो जी अपन नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ये क्वेश्चन है आपका सॉलिड स्टेट का, ठीक है ना। सॉलिड स्टेट का question, number of atoms in 100 gram of FCC crystal with density आपको दे ही रखी है और सेल एज लेंथ भी आपको दे रखी है और आपको डेंसिटी का क्वेश्चन है सिंपल। चलो अपन बात करते हैं। तो डेंसिटी का फॉर्मूला आप खैर जानते ही होंगे, है ना। फॉर्मूला क्या होता है, देखो इधर, D बराबर होता है क्या, m by we. D बराबर क्या होता है, m by we. और एक एटम का मास अगर अपन स्मॉल m लें तो n atoms का मास कितना होगा, nm, और वॉल्यूम अगर एज लेंथ a है तो क्या होगी, a cube. अपन जानते हैं कि Na atoms का जो मास है वो मोलर वेट ग्राम वाले के बराबर होता है। एक एटम का मास कितना होगा, molar weight by Na, जिसको अपन स्मॉल m से डिनोट कर रहे हैं। तो स्मॉल m की जगह पर मैं क्या लिख सकता हूं, n capital M, ठीक है ना, ए क्यूब Na। यहां पर ये d का फॉर्मूला आ गया डेंसिटी का, ठीक है ना। एनसीईआरटी में n को z से लिखा हुआ है, ठीक है। तो आपको इसमें क्रिस्टल दे रखा है कौन सा, FCC। तो इस क्वेश्चन को अपन कैसे करेंगे, FCC के लिए यहां पर क्लोज पैक्ड एटम का नंबर कितना आता है, FCC के लिए Z या N जो मैंने यहां पर लिखा है, ठीक है ना, ये Z by N समझ लोगे आप। N जो है नंबर ऑफ एटम जो है वो कितने हैं, चार, जिसको अपन Z से भी लिख सकते हैं। तो फॉर्मूले में अपन रख देते हैं, D का मान आपको दे रखा है कितना, दस, तो D बराबर N M W A cube N A, आपको ये फॉर्मूला था। N का मान कितना है, चार, मोलर वेट अपन कैलकुलेट कर लेते हैं। डेंसिटी आपको कितना दिया है, दस, मोलर वेट अपन कैलकुलेट कर लेते हैं। ए क्यूब, ए का मान सौ पिकोमीटर है, पिको का मतलब ten to power minus twelve, तो ये आपका सेंटीमीटर में अपने को लेना पड़ेगा क्योंकि ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब में दे रखा है, तो ten to power minus eight हो गया, ten to power minus eight का क्यूब, ठीक है ना। और अवोगाद्रो नंबर आप जानते हो ये वाली वैल्यू होती है, तो यहां से आप मोलर वेट निकाल सकते हो, ठीक है ना, मोलर वेट। और आपको क्वेश्चन में वेट दिया है, क्वेश्चन में आपको वेट दिया है, तो मोलर वेट आप यहां से निकालोगे, ठीक है ना, और यहां से निकालोगे तो आपके पास क्या आ जाएंगे, बोलो, मोल्स आ जाएंगे। क्या आ जाएंगे, मोल्स। और फिर मोल्स को अपन कन्वर्ट कर लेंगे नंबर में, जो भी आपके मोल आएंगे उसको आप किससे कन्वर्ट करोगे, मल्टीप्लाई करोगे, एनएस से, तो आपके पास नंबर आ जाएगा, आंसर आ जाएगा।
चलो इसको अपन दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं। ये तरीका आपको समझ में आ गया होगा कि इसमें बेसिकली सिंपल फॉर्मूला अपने काम में लिया और उसमें अपन ने मोलर वेट पहले पता कर लिया, फिर मोलर वेट से अपन ने डिवाइड करके वेट को मोल पता कर लिए और उसको फिर नंबर में कन्वर्ट कर लिया। एक दूसरा तरीका देखते हैं अपन। आप ऐसा डायरेक्ट भी लिख सकते थे। डायरेक्ट क्या लिख सकते थे, देखो ये मैंने आपको बताया D बराबर N M W A cube N A, ये रेस्पेक्टिव चीज है, मतलब एक मोल का वेट ये तो एक मोल का नंबर ये है। मान लो कि आपको मोलर वेट नहीं दे रखा तो यहां पर मोलर वेट की जगह कोई दूसरा आप अगर कोई मास लिखते हो तो उस मास का रेस्पेक्टिव नंबर आएगा। यहां पर मैं ए क्यूब कर देता हूं। डी का मान आपको 10 दे रखा है, एन का मान 4 होगा एफसीसी के लिए, मास आपको 100 ग्राम दे रखा है, ए क्यूब का मतलब ten to power minus eight का क्यूब आपने कर लिया और एन जो है वो इस मास में आने वाला नंबर डायरेक्ट दिया जाएगा। तो यहां से आप अगर इसको कैलकुलेट करते हो, ठीक है ना, तो इसको टेन टू पावर ये 24 हो गया, इसको आप कैलकुलेट कर सकते हो भाई, ठीक है ना। इसको आप कैलकुलेट करोगे तो आप पहले ऑप्शन देख लेते हैं कौन सा आंसर आएगा, ऑर्डर देखते हैं डायरेक्ट। हाँ, इसके अंदर आपके कौन से ऑर्डर में आएगा, फोर इंटू ये 25 के ऑर्डर में आएगा। 25 के ऑर्डर में क्यों आएगा, इसको आप सोल्व करोगे तो आएगा, ठीक है ना। अब अपन चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ये है जो वापस से सॉलिड स्टेट से रिलेटेड है। Schottky defect in crystal is observed when. देखो जब डिफेक्ट की बात आती है तो आप जानते हो कि कितने टाइप का होता है, तीन टाइप का, stoichiometric defect, non stoichiometric defect और इंप्योरिटी डिफेक्ट। तो शॉटकी और फ्रैंकल डिफेक्ट जो है वो स्टोइकियोमेट्रिक डिफेक्ट के अंदर आता है। शॉटकी और फ्रैंकल दोनों ही डिफेक्ट के अंदर कंपाउंड की स्टोइकियोमेट्री मेंटेन रहती है। तो आप ये कह सकते हो कि अगर साइज डिफरेंस, अगर साइज डिफरेंस ऑलमोस्ट सिमिलर हो तब शॉटकी डिफेक्ट होता है। उसमें कैटायन जितने जाते हैं उतने ही एनायन जाते हैं, कैटायनिक वैकेंसी बनेगी उतनी ही एनायनिक वैकेंसी बनेगी। पेयर डिफेक्ट भी आप बोलते हो तो इसके अंदर जितने कैटायन जाएंगे उतने ही एनायन जाएंगे, तभी इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी मेंटेन रहेगी, ठीक है ना, और स्टोइकियोमेट्री मेंटेन रहेगी। बिल्कुल कंसेप्चुअल क्वेश्चन था, अगर आपने टॉपिक ढंग से पढ़ रखा है तो इसमें तो कोई दिक्कत आपको आनी नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन लेते हैं, ये आपके सॉल्यूशन का क्वेश्चन है, सिंपल सा क्वेश्चन है, all form ideal solution except. तो आइडियल सॉल्यूशन कौन नहीं बनाएगा?
तो यहाँ पर तो फोर्स इंटरमोलिकुलर फोर्स सिमिलर है, यहाँ पर आप जानते हो कि कौन सा वंडरवाल फोर्स होगा, non polar non polar molecule वाला, यहाँ पर भी सिमिलर इंटरेक्शन होगा, यहाँ पर भी सिमिलर होगा, लेकिन यहाँ पर एसीटोन और इथेनॉल है ना, यहाँ पर आप जानते हो कि पहले तो वैन डर वाल फोर्स, इधर एच बॉन्डिंग है, तो ये वाला जो है वो डेविएशन शो करेगा, ये आइडियल सॉल्यूशन नहीं बनाएगा। सिंपल सा क्वेश्चन था, एनसीईआरटी Best, NEET पर भी इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं। तो नेक्स्ट अपन क्वेश्चन डिस्कस करने जा रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके ये कुछ ऑर्गेनिक के आपने डिस्कस कर लिए होंगे, ठीक है, तो ये क्वेश्चन भी आपने डिस्कस कर लिया होगा। अब अपन देखते हैं यहाँ पर ये वाला क्वेश्चन, ठीक है, इस कंपाउंड के अंदर आपको क्या दे रखा है, इस क्वेश्चन के अंदर आपको क्या दे रखा है, देखो equivalent conductance of M by 32 solution of a weak monobasic acid is 8.0 mole centimeter square and at infinite dilution is 400, है ना, द है ना, आपको 400 दे रखा है। The dissociation constant of the acid, तो देखो आपको डिसोसिएशन कांस्टेंट आपको तो वीक मोनोबेसिक एसिड है, तो के का मान क्या होगा, सी अल्फा स्क्वायर अपन फॉर्मूला काम में लेंगे, ठीक है ना। अब यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि कंसंट्रेशन तो आपको दे रखी है, अब आपको इसमें अल्फा कैलकुलेट करना है, तो अल्फा कैलकुलेट कैसे करोगे आप, आपको दे रखा है क्या, आपको ये एक तो लेमडा सी का वैल्यू दे रखा है और एक लेमडा इनफाइनाइट दे रखा है। लेमडा सी का मान कितना दे रखा है, 8, और लेमडा इनफाइनाइट आपको कितना दे रखा है बोलो, 400, ठीक है ना। ये वैल्यू अपन यहां पुट कर देंगे, तो के का सी का मान तो है one by thirty two, alpha square है तो मैं दो बार लिख देता हूं, eight by four hundred into eight by four hundred, ठीक है ना। तो इसको अपन सोल्व करेंगे तो ये अपने पास वैल्यू आएगी 1.25। इसका आंसर कौन सा आएगा, फर्स्ट वाला, ये वाला। सोल्व करना रह गया बाकी जो आप करोगे इसको। नेक्स्ट अपन लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका ये वाला। चलो जी अपन इस क्वेश्चन के बारे में डिस्कस करते हैं। ये फिर से अपने पास इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री से क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन के अंदर आपको ये बोला है कि copper plus is unstable in solution and undergoes simultaneous oxidation and reduction. Simultaneous oxidation and reduction के बारे में अगर आपको बोला है, इसका मतलब आपको डिस्प्रोपोर्शनेशन के बारे में बोला है, ठीक है ना, डिस्प्रोपोर्शन होगा। अब आपको रिएक्शन आपको ये दे रखा है और इसमें आपको पूछा गया choose the correct A naught for above reaction. आपको कंप्लीट रिएक्शन का ए नोट आपको चाहिए। चलो ठीक है, चलो देखो इधर, इसके अंदर सबसे पहले अपन C U plus two, C U के अंदर सी you plus में जा रहा है और सी यू, तो यहां आपको एक तो दे रखा है क्या, ये वाली वैल्यू दे रखी है, और एक आपको दे रखी है ये वाली वैल्यू, ठीक है ना। तो प्लस टू से अगर ये इस कॉपर के अंदर जा रहा है तो इसका वोल्टेज आपको दे रखा है वैल्यू पॉइंट थ्री फोर, ठीक है ना। और प्लस टू से ये प्लस वन में जा रहा है, इसका पॉइंट वन फाइव आपको दे रखा है, पॉइंट वन फाइव। तो ये अपन कैलकुलेट कर लेते हैं, तो कैलकुलेट कर लेते हैं, इसको अक्स मान लेते हैं। यहाँ पर ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना है, टू, तो अपन ये कर लेते हैं point three four into two. यहाँ पर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन का चेंज, चेंज इन इलेक्ट्रॉन कितना है, वन, तो one into point one five x into one, तो अक्स की वैल्यू यहां से अपन निकाल लेंगे। तो point six eight minus point one five, तो ये कितना हो जाएगा बोलो, पॉइंट फाइव थ्री वोल्ट आ गया। तो यहां पर अक्स की वैल्यू अपने पास कितनी आ गई, पॉइंट फाइव थ्री। अब वैसे डिस्प्रपोर्शनेशन के लिए एक जो अपन ने पहले क्वेश्चन किया था, है ना, उसके अंदर आपको मैंने ये बोला था कि अगर अपन ऑक्सीडेशन स्टेट को डिक्रीजिंग ऑर्डर में रखते हैं इस टाइप से, इस पैटर्न में, तो लेटिमर डायग्राम के रूप में अपन बात कर सकते हैं ऐसे कि इसमें अगर फिर राइट साइड का जो इनोट है अगर वो अगर लेफ्ट साइड से ज्यादा हो तो डिस्प्रपोर्शनेशन होगा, है ना। ये पहला क्वेश्चन था जो जिसमें आंसर एच बी आर ओ आया था। तो यहाँ पर वो चीज तो है, लेकिन इसमें अपने को आगे सोल्व करना है कि भाई इसका ए नोट टोटल आएगा कितना, ठीक है ना। वहां तो डिस्प्रपोर्शनेशन होगा या नहीं होगा, तो वहां तो प्रूव करना था अपने को डेल्टा जी नेगेटिव आता है कि नहीं। इसमें इसमें आपको वैल्यू जो है वो आपको पूछिए टोटल ए नोट कितना है, तो रिएक्शन का आपको ए नोट पूछा है, तो अपन उसके लिए क्या कर सकते हैं, कैथोड और एनोड का अपन कैथोड माइनस अपन एनोड कर सकते हैं, anode cathode minus anode anode. तो अपन चलो इसके लिए पेज खाली करते हैं, पेज खाली कर लिया अपन ने। तो देखो कॉपर प्लस जा रहा है, क्वेश्चन अपना ये नहीं था, ये वाला क्वेश्चन था, उसमें अपने को आगे नेक्स्ट ये पेज खाली कर लिया आपने, ठीक है। अब इसके अंदर देखो एक रिएक्शन तो आपके ये हो रही है और एक रिएक्शन आपके हो रही है इसके अंदर सी you plus two के अंदर जा रहा है। इसका डेल्टा जी वन ले लो आप, इसके लिए आप डेल्टा जी टू ले लो, ठीक है ना। इसमें ये एक इलेक्ट्रॉन गेन कर रहा है, ये एक इलेक्ट्रॉन गेन कर रहा है और यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन रिलीज हो रहा है। इसको तो अपन कैंसिल आउट कर देंगे। डेल्टा जी वन यहाँ पहले वाली रिएक्शन का कितना है, सी you plus से सी यू, ये पॉइंट फाइव थ्री है, ये कितना है पॉइंट फाइव थ्री। और डेल्टा जी टू अपने पास कितना है, प्लस से प्लस टू, ये माइनस, ये पॉइंट वन फाइव दे रखा है आपको, कितना पॉइंट वन फाइव। तो अपन डायरेक्ट अपन कर सकते हैं इसको। डायरेक्ट कैसे कि यहां पर ये तो क्या हो रहा है, रिडक्शन हो रहा है, और रिडक्शन कहां पर होगा, कैथोड पर। ये कहां पर होगा, कैथोड पर, और ये कहां पर होगा, एनोड पर। तो एनोड सेल कितना आ जाएगा बोलो, anode cathode minus anode anode. तो यहाँ पर अपन कैथोड का दे रखा है अपने को पॉइंट फाइव थ्री और एनोड का अपने को कितना दे रखा है पॉइंट वन फाइव। तो इसको माइनस करने पर अपना आंसर कितना आएगा बोलो, पॉइंट थ्री एट। और यही आपको पूछा था। बात क्लियर है? तो इस टाइप से आप कर सकते हो, और नहीं तो आप इसमें कैलकुलेट करके भी आप दोनों delta G one delta G two, तो डेल्टा जी नेट आप वैसे भी आप निकाल सकते थे, उससे भी आप है ना ए नोट निकाल सकते थे। नेक्स्ट अपन लेते हैं, नेक्स्ट लेते हैं अपन क्वेश्चन ये वाला, ये है, ये आपके केमिकल काइनेटिक्स का क्वेश्चन है। फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन आपको दे रखी है ए टू बी। अब ए टू बी दे रखा है तो इस रिएक्शन के लिए आप फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन दे रखा है तो रेट ऑफ रिएक्शन कितना हो जाएगा, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट ये और ऑर्डर वन है तो यहाँ पर ये इसका रेट लो अपन ने इसके लिए लिख लिया। अब आपको इसमें क्या बोला था, रिएक्शन रेट कांस्टेंट कंसंट्रेशन, आपको कंसंट्रेशन एक ही दे रखी है और आपको पूछा है कि इसमें found to be two point zero ten to power minus five mole litre inverse second inverse. तो आप सबसे पहले आप इसमें क्या कर सकते हो, हाफ लाइफ पीरियड पूछा है अपने को, तो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के अंदर point six nine three upon K, ये फॉर्मूला काम में लेना पड़ेगा। यहां से अपन के कैलकुलेट करेंगे, रेट ऑफ रिएक्शन और यहां पर अपन ए, तो रेट ऑफ रिएक्शन की वैल्यू आपको कितनी दे रखी है, two point zero into ten to power minus five हो गया, और ए का मान आपको कितना दे रखा है जीरो पॉइंट जीरो वन, ठीक है ना। तो ये two into ten to power minus three हो गया, two into ten to power minus three, two into ten to power minus three K का मान आ गया, तो इसको अपन यहाँ वैल्यू पुट कर देंगे अपन six nine three upon two into ten to power minus three. इसको अपन सॉल्व करेंगे तो अपने पास इसमें से आंसर आपके कौन सा आएगा, ये ten to power minus three ऊपर जाके प्लस थ्री हो गया तो सिक्स नाइन थ्री हो गया। सिक्स नाइन थ्री का अपन हाफ करेंगे तो आपके पास आंसर कौन सा आएगा, three four seven second. Next question की ओर अपन चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ये आपके एड्जॉर्प्शन से रिलेटेड है। तो आप जानते हो कि किसी भी सॉलिड सरफेस पर अगर कोई गैसियस मॉलिक्यूल्स आकर एक्यूमुलेट होते हैं तो उसको अपन क्या बोलते हैं, एड्जॉर्प्शन। आप जानते हो कि एड्जॉर्प्शन के अंदर जब गैसियस मॉलिक्यूल्स आकर यहाँ पर एड्जॉर्ब हो रहे हैं तो एंट्रोपी तो आपकी क्या होगी, डिक्रीज हो रही है, ठीक है ना, और अट्रैक्शन हो रहा है। देखो पार्टिकल्स के बीच में और सरफेस के बीच में क्या होगा, अट्रैक्शन, तभी एक्यूमुलेशन होगा। तो डेल्टा एच क्या होगा यहाँ पर अट्रैक्शन में, डेल्टा एच क्या होगा, नेगेटिव।
और आप जानते हो Gibbs Helmholtz equation delta G बराबर delta H minus T delta S. तो यहां पर ये नेगेटिव है, ये नेगेटिव है, तो ये पॉजिटिव होगा। लेकिन आप अगर एड्जॉर्प्शन अगर फिनोमिना होती है तो डेल्टा जी का मान क्या आएगा अपने पास, नेगेटिव। अगर ये पॉजिटिव आ जाए तो फिर डिसॉर्प्शन हो गया। पूछा किसके लिए, एड्जॉर्प्शन के लिए। हालांकि टेम्परेचर चेंज के कारण ये प्लस भी हो सकता है, लेकिन अपन जानते हैं कि एड्जॉर्प्शन के लिए तो जरूरी है कि डेल्टा जी का मान क्या हो, नेगेटिव, तभी प्रोसेस होगा। तो डेल्टा एच भी नेगेटिव होगा, डेल्टा एस भी नेगेटिव होगा, डेल्टा एस भी क्या होगा, नेगेटिव, और डेल्टा जी भी क्या होगा, नेगेटिव। तो आपका आंसर कौन सा होगा इसके अंदर, फोर्थ। चलो जी अपन नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। Which of the following pair of metal is purified by Van Arkel method. तो वान आर्केल मेथड के बारे में आप जानते हो, ये मॉन्ड प्रोसेस, मॉन्ड प्रोसेस और वान आर्केल मेथड, ये दोनों जो हैं, ये दोनों मेथड जो हैं वो वेपर फेज रिफाइनिंग में आते हैं, वेपर फेज रिफाइनिंग, ठीक है ना। और वेपर फेज रिफाइनिंग क्या होती है कि आपके पास बेसिकली प्यूरिफिकेशन मेथड है ये। तो प्यूरिफिकेशन मेथड में अपने को आफ्टर रिडक्शन जो मेटल मिलती है वो क्या कहलाती है, क्रूड मेटल। और क्रूड मेटल में से आपको इंप्योरिटीज को रिमूव करना है, ठीक है ना। और उसके लिए अपन मेथड ले रहे हैं वेपर फेज। तो इसका कंसेप्ट क्या है, एक ऐसा अपन रिएजेंट लेते हैं, रिएजेंट लेते हैं जो इंप्योरिटी के साथ में तो रिएक्शन करे नहीं, इंप्योरिटी के साथ में तो रिएक्शन नहीं करे, लेकिन ये रिएजेंट जो है वो मेटल के साथ में रिएक्शन करे, मेटल के साथ में रिएक्शन करे और मेटल के साथ में रिएक्शन करके कोई ऐसा कंपाउंड बनाए जो वोलेटाइल हो। क्या हो, वोलेटाइल हो। और वोलेटाइल होगा तो अपन इंप्योरिटी से उसको वोलेटाइल को अपन गर्म करके अलग कर लेंगे और वो इजीली डिकम्पोजेबल भी होना चाहिए। तो आगे अपन फिर से डिकम्पोज करके मेटल प्राप्त कर लेते हैं। चलो अपन इसके अंदर क्या करते हैं, और जैसे मॉन्ड प्रोसेस में तो क्या लेते हैं, इम्प्योर अपने पास निकल थी, इसमें कार्बन मोनोऑक्साइड लेते हैं तो ये निकल टेट्रा कार्बोनिल बनता है। तो इसमें इम्प्योरिटीज के साथ में कार्बन मोनोऑक्साइड रिएक्शन करेगा नहीं, तो आप कह सकते हो कि यहाँ पर ये कंपाउंड बन गया इम्प्योरिटीज पीछे, ये वोलेटाइल कंपाउंड फिर से गर्म करके आप इसको निकल प्लस कार्बन में ये प्योर मिल गई। ठीक इसी प्रकार का कंसेप्ट, ये तो मॉन्ड प्रोसेस, ये तो कौन सा प्रोसेस है, मॉन्ड प्रोसेस। ऐसा ही टाइटेनियम और जर्कोनियम, टाइटेनियम हो या जर्कोनियम, इसकी रिएक्शन अगर अपन आयोडीन से करवाएं तो टाइटेनियम का आयोडाइड या जर्कोनियम लिया है तो जर्कोनियम का आयोडाइड, और उसके बाद में फर्दर गर्म करने पर इसमें आपको मेटल मिल जाती है। तो ये आपके जो क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन के अंदर आपका आंसर कौन सा जाएगा, देखो इधर आपका आंसर जाएगा इसमें titanium and zirconium. Mond process nickel के लिए और वॉन आर्केल प्रोसेस जर्कोनियम और टाइटेनियम के लिए, है ना। तो अब अपन नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन लेते हैं। एक क्वेश्चन ये वाला है, which of the statement given below is incorrect. तो आप जानते हो O3 molecule के बारे में अपन बात कर चुके हैं, ये बैंड स्ट्रक्चर ये रखेगा, ये स्टेटमेंट करेक्ट है। ONF is isoelectronic with NO2 minus, तो जैसा कि आप जानते हो oxygen nitrogen fluorine electron count कर लो आप, नाइट्रोजन ऑक्सीजन के दो है ना, दो ऑक्सीजन है तो 16 और 7 यहाँ से और एक इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा, तो ये आइसोइलेक्ट्रॉनिक आएगा ये, ठीक है ना। OF2 is an oxide of fluorine, ये स्टेटमेंट रॉन्ग, ये रॉन्ग इसलिए क्योंकि ऑक्साइड तो इसको बोला जाता है O minus two को, और OF2 की अगर अपन बात करें तो ज्यादा EN किसकी है, फ्लोरीन की, तो यहाँ पर माइनस वन, यहाँ प्लस वन, यहाँ माइनस वन, यहाँ प्लस वन, इस बॉन्ड के कारण तो ऑक्सीजन पर चार्ज कितना है, प्लस टू, और प्लस टू वाले को ऑक्साइड तो अपन नहीं बोलते हैं। तो आंसर अपना ये वाला, ये ऑक्साइड तो नहीं है। तो अपना नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं अपन। अच्छा, Cl2O7 is an only anhydride perchloric acid. Perchloric acid आप जानते हो HClO4, और इसके दो मॉलिक्यूल से अपन गर्म करने पर वाटर लॉस होगा और यहाँ पर Cl2O7 बनेगा। तो ऑक्सी एसिड को गर्म करने पर जो है ना, गर्म करने पर वाटर लॉस से जो बनता है उसको अपन एनहाइड्राइड बोलेंगे, ठीक है ना। तो अब अपन नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। आंसर आपका इसमें कौन सा है, ये वाला, रॉन्ग पूछा था अपने को, ठीक है। अब अपन लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन लेते हैं। इस क्वेश्चन में आपको क्या बोला है, which one of the following statement is incorrect. तो आपको एक तो इसमें पहला स्टेटमेंट दे रखा है europium show plus two oxidation state. Europium का कॉन्फ़िगरेशन 63, तो xenon four F nine five D zero six S two, तो आप कह सकते हो यूरोपियम प्लस थ्री तो शो करेगा, तो जीनॉन फोर एफ एट कॉन्फ़िगरेशन आता है, लेकिन यूरोपियम प्लस टू भी शो कर सकता है क्योंकि प्लस टू कंडीशन के अंदर यहाँ पर हाफ फील्ड स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन, हालांकि ये ज्यादा स्टेबल होती है बट प्लस टू शो कर सकता है। ये क्यों कर सकता है, क्योंकि ये half filled stable configuration of F subshell. अब अपन next question, next option, praseodymium से ल्यूटेशियम तक क्षारकता घटती है। आप जानते हो आईपी के inversely proportional, left to right जाने पर जेड इफेक्टिव बढ़ेगा, आईपी बढ़ेगा, आईपी बढ़ेगा तो बेसिसिटी जो है वो कम होगी। ये स्टेटमेंट भी करेक्ट दे रखा है, ठीक है। ये वाला स्टेटमेंट देखो, देखिए सभी लेंथेनॉन एल्यूमिनियम से ज्यादा रिएक्टिव होते हैं, गलत बात, एल्यूमिनियम से ज्यादा रिएक्टिव नहीं, एल्यूमिनियम तो काफी ज्यादा रिएक्टिव, तो ये स्टेटमेंट आपका गलत। इसमें देखो आप सीरियम प्लस फोर विलियन का उपयोग आयतनात्मक विश्लेषण में अपन ऑक्सीकारक के रूप में करते हैं, बिल्कुल करते हैं, क्योंकि सीरियम का configuration xenon four F one five D one six S two, ये प्लस थ्री तो शो करेगा ही करेगा, क्योंकि इसके अंदर प्लस प्लस थ्री तो करता ही करता है, लेकिन प्लस फोर के अंदर इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन मिलता है, इसलिए प्लस फोर भी शो करेगा। अपन इलेक्ट्रोड पोटेंशियल वैल्यू के बेसिस पे बोल सकते हैं कि C plus three is more stable than that of C plus four. तो अगर ये कम स्टेबल है तो रिड्यूस होने की टेंडेंसी रखेगा, तो ये एक अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। तो ये स्टेटमेंट भी आपका क्या है, करेक्ट। तो अपने को पूछा क्या है बेसिकली, अपने को पूछा है क्या, इनकरेक्ट। तो इनकरेक्ट तो अपना कौन सा होगा, थर्ड होगा। चलो जी नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में अपन बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका ये वाला, which of the following organometallic compound is sigma and pi bonded. तो देखो इधर सिग्मा एंड पाई बॉन्डेड जो है, सिग्मा और पाई बॉन्डेड, तो एक पर्टिकुलर लिगेंड और मेटल के बीच में sigma as well as pi both bond should be, है ना, तो अब दोनों बॉन्ड होने चाहिए। अब ये वाला पहला कंपाउंड है, देखो इसमें साइक्लोपेंटाडाइनाइल है, साइक्लोपेंटाडाइनाइल, साइक्लोपेंटाडाइनाइल, ये जो कंपाउंड है, ये कंपाउंड जो है, इस कंपाउंड के बारे में आप ये कह सकते हो कि ये पाई क्लाउड डोनर है, पाई क्लाउड डोनर, और ये पाई इलेक्ट्रॉन को पाई एक्सेप्टर है, ये पाई एक्सेप्टर है क्योंकि इसके पास वैकेंट ऑर्बिटल्स होंगे, है ना, तो ये इस टाइप का है, बॉन्डिंग मेटल के साथ में इस टाइप की करेगा। अगर अपन बात करते हैं इसके बारे में, इसमें सी टू एच फोर, इसमें क्या है, C two H four, C two H four ethene, C two H four ethene, इसके अंदर भी आप जानते हो कि इसके पास देने के लिए पाई है, pi cloud donor, pi donor और पाई एक्सेप्टर, तो ये मेटल के साथ में जो बॉन्ड बनाएगा उसमें पाई करेक्टर होंगे। आ जाओ नेक्स्ट, यहाँ पर कार्बन मोनोऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड हो, CO, CN हो, N2 हो, ये आपको पता है कि आप एमओटी डायग्राम के हिसाब से जानते हो ये सिग्मा डोनर है, ये क्या है, सिग्मा डोनर, और वैकेंट पाई स्टार एबीएमओ के अंदर ये लोन पेयर गेन करते हैं, तो ये पाई एक्सेप्टर हो गए फिर, ठीक है ना, पाई एक्सेप्टर। तो सिग्मा और पाई बॉन्ड मेटल के साथ में कौन बनाएगा, कार्बन मोनोऑक्साइड। तो आंसर आपका कौन सा होगा, ये वाला। ये तो सिंपल एक प्रकार से ऑर्गेनोमेटलिक कंपाउंड है, केवल सिग्मा बॉन्ड बनेगा। तो आंसर आपका इसमें कौन सा हो गया, थर्ड। अब अपन बढ़ते हैं आगे, आगे अपना ये कंप्लीट होता है। तो होपफुली आपको समझ में आया होगा, थोड़ा आसपास की चीज़ों को डिस्कस करने का प्रयास किया था, बाकी पेपर आपका एनसीईआरटी लेवल का था और आगे भी आप टेस्ट बहुत अच्छे थे, DCM को फॉलो करें, इंस्टीट्यूट के जितने भी आपके लिए एकेडमिक प्रोसेस चल रहे हैं उन सब में आप ढंग से पार्टिसिपेट करें और अच्छी रैंक लाएं। Thank you.